Novels Forever में खुश आमदीद। आज के हमारे नावल का नाम है वफ़ा की रह गुज़र और इसकी राइटर है मदीहा तबस्सुम। तो आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस नावल को बग़ैर किसी देर के। सर पे आग बरसाता सूरज और पाँव के नीचे स्याह तार कोल की भट्टी की मानिंद दहकती हुई सड़क, सूरज की गर्म झुलसाती हुई शुआएँ वजूद के आर पार होके उसको हाल से बेहाल किए दे रही थी। पैदल चलने के बायस पाँव गोया आबला बने हुए थे। उसे नढ़ाल, अपने नढ़ाल हुए वजूद को बामुश्किल घसीटती वो खुद को चलने पे आमादा कर रही थी। सर से दुपट्टा खींचकर मज़ीद आगे करते हुए उसने सूरज की शुआओं से बचने की सही ला हासिल की थी, जो उसकी आंखों में मुस्तकिल चुभ रही थी। सर के बालों से लेकर पाँव की एड़ियों तक पसीने ने गोया बहने को रास्ता बना लिया था। गर्मी और उलझन के बायस उसे पूरे जिस्म पर चूंटियाँ सी रेंगती महसूस हो रही थी। बेबसी, लाचारी, तर्स, दुख, तैश, न जाने कौन कौन से एहसासात थे जो उसे अपनी लपेट में ले रहे थे। और ये कोई एक दिन की बात थोड़ी थी कि बंदा जैसे तैसे करके हौसला, सब्र, बर्दाश्त के साथ गुजारा कर ले। ये तो रोज़ का मामूल था। रोज़ उसका वजूद टूटे हुए कांच की तरह बिखरता और रोज़ वो खुद ही फगार होती उंगलियों समेत अपने रेज़ा रेज़ा वजूद को समेटने की कोशिश करती। कोई हमदर्द, गम गुसार न था कि कह सुन के दिल का बोझ हल्का कर लेती या कोई उसे दो लफ्ज़ तसल्ली दिलासे के ही दे देते कि डूबते को तिनके का सहारा के मुसादिक उसे कुछ न कुछ आसरा तो मिलता। मगर वाय रे किस्मत, अपनों की मोहब्बत तो दरकिनार उसे तो गैरों से भी मोहब्बत ना की थी, ना मिली थी, ना कोई सहेली, दोस्त, हमजोली, हमराज। वो अकेली तन तन्हा थी। कभी कभार तो उसे अपना आप बरगद के उस पेड़ की तरह लगता जो वीरान उजाड़ बियाबान सहरा में किसी प्यासे दश्त की मानिंद हालात मौसम की तलखियों से नबर्द आज़मा होते हुए हौसला हार गया हो। ऐसे में उसका जी चाहा कि खुद को किसी तेज़ रफ्तार गाड़ी से टकरा दे, किसी ऊंची बिल्डिंग से छलांग लगा दे या हमेशा के लिए कुछ खा के सो रहे। मगर इन तमाम हसरतों में से वो किसी एक को भी पूरा न कर सकी थी। वो आखिरी हद तक खुद को और अपने ज़ब्त और हौसले को आजमाना चाहती थी। देखते हैं अभी तुर्किश में कितने नाजुक नीमकश हैं जिनको ये वजूद नातवां खुद पे सह सकता है। उसने ज़ख़म ज़ख़म वजूद को घसीटते हुए सोचा। प्यास की शिद्दत के बायस हलक में कांटे उगे हुए थे। जैसे तैसे करके बलाखिर वो आर्जी ही सही मंजिल तक पहुंच ही गई थी। गेट से मुत्तसिल ज़ेली दरवाज़ा धकेलते हुए वो अंदर दाखिल हुई। अपने मतलूबा कमरे में पहुंचकर उसने दुपट्टा खींच के बेड पर फेंका, हैंड बैग एक साइड पे पटका और ख़ुद भी अपने सिंगल बेड पे बैठ गई। आ गए सरकार, बड़ी मुश्किल से गिन गिन के घड़ियाँ गुजारी हैं। ऐन उसी वक्त अयाज़ दरवाजे से नमूदार हुआ। वो तीर की मानिंद सीधी हुई और बर्क रफ्तारी से लपक के अपना दुपट्टा उठा के सर पे अच्छी तरह लपेटा, लेकिन अयाज़ की हवस ज़दा एक्सरे करती निगाहों से खुद को छुपा नहीं पाई थी।
क्यों तड़पाती हो यार, तुम तो ढंग से सैराब होने भी नहीं देती। वो अब कमरे में दाखिल हो चुका था। सॉरी, मेरी नमाज लेट हो रही है। किसी मुतवक्का ख़तरे के पेश नज़र वो उसके मुंह लगने की बजाय घड़ाप से वाशरूम में दाखिल हो गई, जबकि अयाज़ हाथ मसल के रह गया। तुम्हारा ये गरूर और तंतना अपने पाँव के नीचे न रौंदा मिस अरूब शहाब, तो मेरा नाम भी अयाज़ अकरम नहीं। उसके खस्ता हाल बेड को एक ज़ोरदार ठोकर रसीद करते हुए वो बुलबुला के बाहर निकला था। दरवाज़ा ज़ोरदार आवाज़ से बंद होने की आवाज़ से अंदर तक सुनाई दी थी। ताहम उसने फिर भी इतनी जल्दी बाहर निकलने की हमाकत नहीं की थी। वो जानती थी जितनी देर लगाएगी उतना ही ताई अम्मी की अताब बढ़ता जाएगा, लेकिन वो ताई की डांट फटकार तो बर्दाश्त कर सकती थी, मगर अयाज़ की इखलाक से गिरी हुई बातें और आदात उसकी बर्दाश्त से बाहर थी। ज़ोहर की नमाज़ अदा करके उसने लाउंज में कदम रखा तो उसकी शक्ल पर निगाह पड़ते ही नसीम का पारा हाई होने लगा। आ गई महारानी, आराम फरमा के अंदर कमरे में घुस के कौन से जादू टोने कर रही थी तुझे नहीं पता? सबने खाना खाना है। अरे और नहीं तो बूढ़ी ताई का ही लिहाज कर लो जो सुबह से भूखी बैठी है। वो उसे देखते ही शुरू हो गई और वह कोई भी सफाई या जवाब दिए बगैर किचन में दाखिल हो गई। क्या बनाऊँ आपके लिए ताई अम्मी? एक नज़र फ्रिज का जायज़ा लेने के बाद उसने किचन के दरवाजे में खड़े होकर नसीम बेगम से दरियाफ्त किया। उनका बीपी अक्सर हाई रहता था और शुगर की मरीज़ा भी थी, लिहाजा अक्सर व बेशतर परहेज़ी खाना खाती थी। ताहम जब दिल चाहता वो परहेज़ को भाड़ में झोंक कर मनपसंद अशिया नोश फरमाती थी। इसीलिए उर्वा उनके बदलते मूड के पेश नज़र उनकी ख्वाहिश के मुताबिक ही उनका खाना बनाती। ए बीबी, जहर बना लो मेरे लिए, जान छूटे हमारी भी और तुम्हारी भी। वो दुनिया भर का जहर लहजे में समोए काटदार लहजे तंजिया लहजे में गोया हुई। काश कि आपकी ये ख्वाहिश भी पूरी कर सकती तो आपको आपकी अल औलाद समेत खिला देती। कुछ तो इस पाक धरती की नजासत में कमी आती, खून के घूंट भरते हुए उसने सोचा। अब यहाँ खड़ी मेरा मुंह क्या देखे जा रही हो? दो लुकमे खिचड़ी के बना दो, उसी पे गुजारा कर लूँगी। फ्रिज में कीमा पड़ा, साथ में कोफ्ते बना लो। निदा और रिदा सुबह कह कर गई थी, अयाज कोफ्तों के साथ सफ़ेद चावल खाता है, बाकियों के लिए रोटियां बना दो। काम ही कितना है, फिर भी तुम जैसी निकम्मी लड़की चंद अफराद का खाना पकाने के लिए सारा दिन किचन में ही गुजार देती है। ऑर्डर जारी करने के साथ साथ उसके निकम्मेपन को रगीदना नहीं भूली थी। और वह खामोशी से पलट के किचन में आ गई। नसीम बेगम खुद तो जो थी सो थी, उनकी बेटियां निदा और रिदा अपनी माँ से भी चार हाथ आगे थी। और वह की हतक तजलील और इज़्ज़त नफ्स को रोंदना तो उन दोनों का फ़र्ज़ आइन था और ये वो दिन में कहीं कहीं बार अदा करती थी। दोनों जुड़वा थी और उर्वा से दो साल बड़ी थी। फैशन के दिलदादा होने की वजह से पढ़ाई की तरफ तवज्जो सिफर थी। बार बार फेल होने की वजह से वो अभी अपना ग्रेजुएशन ही क्लियर ना कर पाई थी, जबकि उर्वा ने उसी साल एम ए इंग्लिश भी कर लिया था। वाहिद उसकी तलीम ही थी जिसके बारे में उसने कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया था, चाहे प्राइवेट ही सही, उसने मास्टर्स तक जैसे तैसे करके पढ़ ही लिया था।
ये अलग बात है कि इस दौरान उसे कितने कठिन और दिल शिकन मराहिल से गुजरना पड़ा था। अब वो एक English medium high standard school में मैचिंग कर, टीचिंग करती थी और उसी की, उसकी इजाज़त भी उसे सिर्फ इसलिए दी गई थी कि वहाँ उसकी सैलरी पुरकशिश थी। उसकी पूरे महीने की मेहनत को ताई अम्मी और उसकी औलाद इतनी बेदर्दी से उड़ाती कि उसका दिल पारा पारा हो जाता। जिनके माँ बाप हयात ना हो, ऐसे लोगों को खुसूसन लड़कियों को जीने का कोई हक नहीं। ये बात वो खुद को दिन में हज़ार बार समझाती थी, लेकिन दिल तो दिल था, कभी तो अपनी भी मनवाना चाहता था। उसका दिल चाहता था वो भी निदा और रिदा की तरह लंबी तान कर सोए, ढेरों ढेर शॉपिंग करे, दूसरों पे हुक्म चलाए, लॉन्ग ड्राइव का मज़ा चखे, कभी मौसम की खूबसूरती को एंजॉय करे, कभी तो कहीं तो ज़िंदगी में एक बार ही सही उसकी कम अज़ कम एक ख्वाहिश तो पूरी हो सकती। एक ही ख्वाहिश, कोई सी भी, काश, ए काश। शैस, कहाँ हो तुम इस वक्त? वो उस वक्त सालक के साथ बैठा खुशगपियों में मसरूफ़ था जब उसके मोबाइल पे बीप हुई। उसने यस किया। दूसरी तरफ मामा थी। मामा, मैं सालिक की तरफ हूँ, बस एक घंटे तक आ रहा हूँ। सालिक उसका बचपन का दोस्त था। वो खुद भी पाकिस्तान आता, सालिक से बतौर ख़ास मिलता था। पहले तालीम और फिर जॉब की वजह से वो अमेरिका में मुकीम था। वहाँ भी फ़ोन और इंटरनेट के ज़रिए वो अपने दोस्तों से राब्ते में रहता था। एक घंटा नहीं, अभी घर पहुँचो फ़ौरन। उनके लहजे में ऐसा कुछ ज़रूर था कि वो ठटक गया। खैरियत तो है मामा? उसने किसी अनजाने खदशे के पेश नज़र दरियाफ्त किया। तुम घर पहुंचो फिर बात होती है। दूसरी तरफ से राब्ता मुनक़ता हो चुका था। उसकी छठी इसने किसी ख़तरे का अलार्म बजाया। मामा ने कभी भी उससे ऐसे लहजे में बात नहीं की थी। खुरदरा, तल्ख, बेलचक वो हमेशा सलाम दुआ हाल अहवाल पूछ कर उसे मतलूबा काम कहा करती थी, चाहे वो चंद सेकंड पहले ही घर से क्यों न निकला। क्या बात है शैस, खैरियत तो है? क्या कह रही थी आंटी? सालक को इतना तो अंदाज़ा हो गया था कि दूसरी तरफ उसकी मामा थी, लेकिन उन्होंने क्या ऐसा कहा था कि उसके चेहरे पे उलझन और तफक्कुर के तासुरात रकम हो गए थे। पता नहीं यार, मामा ने फ़ौरन घर पहुंचने का ऑर्डर दिया है, वो मुतफ़क्किर लहजे में कहता खड़ा हुआ। कोई परेशानी वाली बात है तो मैं चलूँ साथ? उसके तासुरात नोट करते हुए सालिक ने पेशकश की। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, इट्स ओके, वो बज़ाहिर नॉर्मल लहजे में कहता बाहर की तरफ बढ़ा तो सालक भी उसे गेट तक छोड़ने आया। कोई परेशानी वाली बात हुई तो मुझे फ़ोन कर देना। उसके ड्राइविंग सीट संभालने पर सालिक ने उसे एक दफ़ा फिर ताकीद की तो वो सर बात में हिलाते हुए ज़न से गाड़ी भगा ले गया। रास्ते में भी उसका ज़हन ताने बाने में उलझा उलझता रहा। गाड़ी पोर्च में रोककर वो तेज़ तेज़ कदमों से चलता अंदर दाखिल हुआ। भाई, इधर ड्राइंग रूम में मामा वही हैं। रहमा ने हाथ से ड्राइंग रूम की तरफ इशारा किया तो वो अपनी मज़ीद बढ़ती उलझन को दबाता ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गया। अंदर दाखिल होते ही सामने सोफे पर बैठी शख्सियत को देखकर वो भौंकचा रह गया। आओ शैस, बैठो। मामा ने सर्द अजनबी निगाह से उसे देखते हुए सामने बैठने के लिए इशारा किया। उसके आसपास एक मर्तबा फिर ख़तरे की घंटी बजने लगी थी। जानते हो इसे या तारुफ़ करवाऊँ? उन्होंने बराबर बैठी हुई लड़की की तरफ इशारा करते हुए भौहें उचकाकर तंज़िया लहजे में उसे दरियाफ्त किया था।
जी जानता हूँ, ये सारा यूनिवर्सिटी में हम दोनों ने इकट्ठे पढ़ा है। उसने अपने लहजे को नॉर्मल रखते हुए पुरसुकून अंदाज में जवाब दिया। देखा आंटी, ये हर एक से यूं ही कहता है कि सारा मेरी क्लास फेलो है, ये हमारे मबैन रिश्ते को सिरे से मानने से ही इनकारी है। उसकी बात पे सारा रोती हुई राहत बेगम के गले लग गई तो उन्होंने सख्त मलामती नज़रों से बेटे को देखा और सारा के गिर्द बाजू फैलाकर उसे गोया तसल्ली दी थी। क्या मतलब है तुम्हारे कहने का? और क्या कहूँ मैं? सारा के रद्द अमल ने उसे गुम कर दिया था। हैरत की शिद्दत से शशदर वो कभी नाकाबिल फ़हम नज़रों से सारा की तरफ देख रहा था और कभी अपनी माँ की तरफ, जिनकी आंखों में मौजूद तासुरात ने उसको अंदर ही अंदर ख़ाइफ कर दिया था। शादी कर रखी है तुमने मुझसे, बीवी हूँ मैं तुम्हारी। राहत ने कंधे से अलग होकर अब वो बेखौफी से उसकी आंखों में आंखें डालकर गोया हुई। क्या? ज़मीन फटी थी या आसमान, वो तो गोया कहीं फ़िज़ा में मुअल्लिक था। कानों ने जो सुना था, दिल उसे मानने से इनकारी था। उसकी अना पर इतनी कारी ज़रब लगी थी कि मारे हैरत और सदमे के अल्फाज भी कहीं खो से गए थे। तुम मर्दों का यही शेवा होता है, पहले लड़कियों को पटाना, फिर खुफिया शादी, फिर जब अपना मतलब पूरा हो गया तो सिरे से इनकारी हो जाते हो, फ़रार हासिल करना चाहते हो। तुम भी यूएसए से भाग निकले थे कि पाकिस्तान में कौन है जो तुम्हारे स्याह करतूतों से पर्दा उठाए। निगाह उसके चेहरे पर जमाए वो तनफुर ज़दा लहजे में बोल रही थी। यकलख्त गुस्से की शदीद लहर ने उसे उठने पर मजबूर कर दिया था। हैरत की शिद्दत कम हुई तो मारे तैश के उसका बुरा हाल हो गया। उसे अपने पूरे वजूद में ज्वार भाटा उबलता महसूस हो रहा था। क्या बकवास कर रही हो तुम? गुस्से की शिद्दत से पागल होते हुए उसकी तरफ लपका था। इससे पहले कि वो उसे दबोचता, राहत उन दोनों के दरमियान हायल हो गई। इंतहाई शर्मनाक बात है मेरे लिए कि तुम मेरे बेटे हो, ऐसी बेहयाई के काम करते हुए तुम्हें एक दफ़ा भी अपनी माँ बहनों की लाज नहीं आई शहस। काट, तंज, दुख, सदमा, क्या कुछ ना था उनके लहजे में। शहस का बस नहीं चल रहा था कि अखलाक से आरी और पंदार से गिरी हुई उस लड़की को मिसाइलों से उड़ा दे। उसका वजूद भिड़ भिड़ जल रहा था। वो तो गोया बारूद के ढेर पे बैठा हुआ था। दरमियान में अगर मामा हायल ना होती तो यकीनन वो उसको मज़ा चखा चुका होता। मामा, ये लड़की बिल्कुल झूठ बोल रही है, बिलीव मी, आपका शहस ऐसा नहीं है। उसने बेबसी से कहते हुए अपनी बात का यकीन दिलाना चाहा। किसी लड़की में इतनी जुर्रत नहीं होती कि वो बगैर वजह के इतना बड़ा झूठ बोले। तुम्हारा क्या ख्याल है वो सिर्फ एक झूठ बोलने के लिए अमेरिका से आई है? दुख तो मुझे अपनी तरबियत पे हो रहा है। अगर तुमने शादी कर ही ली थी तो इसे यूं छुपाने की क्या ज़रूरत थी? वो नढाल सी होकर सोफे पर गिर सी गई थी। बहुत बुरे तरीके से तुमने मेरे इमेज को तोड़ा है सारा बेगम। कोई औरत इस हद तक भी अपना निस्वानी वकार गिरा सकती है, यकीन नहीं आता। उसके लहजे में शोलों की सी लपक थी। तुमने अपना वार आजमा लिया, इब्तिदा तुम्हारी तरफ से हुई है, अब मेरे वार के लिए तैयार रहना। उसकी ज़बान अल्फाज नहीं अंगारे उगल रही थी। वो यूं ही सुलगाती नज़रों से चंद लम्हे उसे देखता रहा, फिर लंबे लंबे डग भरता बाहर निकल गया। एक लम्हे के लिए तो उसका रद्द अमल देखकर सारा पूरी जान से काम गई थी, लेकिन अगले ही लम्हे खुद को कंपोज करती वो दोबारा राहत के सामने अपना दुखड़ा रोने लगी थी।
रात का न जाने कौन सा पहर था जब वो थका, नरहाल, पसमर्दा सा घर में दाखिल हुआ। वो लाउंज में दाखिल हुआ तो रहमा को अपना मुंतज़िर पाया। कहाँ थे भाई आप? मैं कई दफ़ा आपका सेल ट्राई कर चुकी हूँ। वो सोफे पे बैठी ऊँघ रही थी जब खटके की आवाज़ पे उसकी आँख खुली। वो हड़बड़ा कर उठी तो सामने शहज़ को पाया। बेसाख्ता इत्मीनान भरा सांस खारिज करते हुए उसने उसे मुखातिब किया। तुम सोई क्यों नहीं अभी तक? वो उसका सवाल नज़रअंदाज करके उल्टा उसी से पूछने लगा। आपको खाना गर्म करके देना था, आपके इंतज़ार में ही जाग रही थी। उसने एक नज़र अपने खूबरू भाई को देखा जो उस वक्त खासा टूटा और बिखरा हुआ महसूस हो रहा था। मुझे भूख नहीं है, तुम सो जाओ जाकर। सर दोनों हाथों में गिराते हुए वो वहीं ढह सा गया। भाई। रहमा अपनी जगह से उठी और उसके करीब जाकर नरमी से उसका बाजू हटाया। वो समझ सकती थी उस वक्त उसकी क्या कैफियत होगी। वो खुद इस वक्त से उलझन का शिकार थी और इस उलझन को शहज़ ही रफा कर सकता था। शहज़ ने सर उठाकर उसे देखा था। सारा कौन है? उसके शिकस्ता वजूद को मुतासिफ नज़रों से देखते हुए उसने मलामत से दरियाफ्त किया था। मेरी बीवी। वो जहर खंद हुआ। मुझे सारा का नहीं, आपका कॉल चाहिए। तुम्हें क्या लगता है रहमा, मैं ऐसी नीच हरकत कर सकता हूँ? तुम्हें शहज़ उस्मान से किस हद तक गिरने की तवक्को है? वो तड़प कर उसी से पूछने लगा। रहमा जवाबन नफ़ी में सर हिलाते हुए वहीं उसके करीब ही बैठ गई थी। मुझे तो सारा को देख कर ही पता चल गया था कि मेरे भाई की पसंद ऐसी नहीं हो सकती, लेकिन सारा को झुटलाना भी इतना आसान नहीं था। मैंने मामा को बड़ी मुश्किल से समझा बुझा के सुलाया है। अब असल सूरत हाल तो आप ही बता सकते हैं। मुझे तवक्को नहीं, हरगिज़ नहीं थी कि वो इस हद तक चली जाएगी। वो रुका, फिर कदरे तवक्कुफ़ से गोया हुआ। सारा मेरी क्लास फेलो थी। मेरी तरह ये भी पढ़ाई की गर्ज़ से अमेरिका में मुकीम थी। उसकी अपने किसी फ्रेंड से इन्वॉल्वमेंट थी। फिर इस हद तक बढ़ी कि दोनों ने शादी कर ली। वो लड़का चंद माह के लिए अपने पेरेंट्स से मिलने कनाडा गया तो इसी दौरान सारा मेरी तरफ मुतवज्जे हो गई। मुझे इल्म नहीं था कि वो अपनी ज़िद में इतना बढ़ेगी कि अपने हस्बैंड से डाइवोर्स ले लेगी। वो सांस के लिए रुका। रहमा दम साधे उसे सुन रही थी। जब उसने अपने ख्यालात का इजहार मुझसे किया तो मैंने अच्छी तरह उसकी तबीयत साफ़ की। वो बार बार मेरे रास्ते में आती रहती। मैंने नरमी, सख्ती, तंज़ तज़हीक हर तरह से उसे समझाना चाहा, लेकिन वो भी अपनी ज़िद की बड़ी पक्की थी। मेरे पाकिस्तान आने से कबल ही मेरी उससे झड़प हुई थी तो उसने मुझे चैलेंज किया था कि मैं तुम्हें जीत के दिखाऊँगी। मैंने हस्ब मामूल उसे दरख्वाह इतना ना जाना, लेकिन इस दफ़ा उसने मेरी फैमिली को हदफ बनाया। दुख तो मुझे मामा पर है कि उन्होंने भी समझने की कोशिश ना की। उसने थक कर सोफे की पुश्त से टेक लगाई। आप जानते हैं भाई, मामा कितनी नरम दिल है। मामा की जगह अगर कोई और होता तो हाथ से पकड़कर बाहर निकाल देता कि जाओ बीबी, हम तुम्हें नहीं जानते, लेकिन मामा की सादा तबीयत और नरम दिली आड़े आ गई। अल्लाह जाने उसने मामा से क्या क्या कहा कि मामा एकदम हाइपर हो गई। मैंने समझाना चाहा तो उल्टा मुझे पर बरस पड़ी। खैर, मैंने जैसे तैसे करके सूरत हाल को संभाला। रहमा की बातों से उसे काफ़ी ढाढ़स मिली थी। उसने बेहद मोहब्बत से अपनी बहन की तरफ देखा जो छोटी सी उम्र में ही कितनी समझदारी का सबूत दे रही थी।
अब मैं मामा को कैसे यकीन दिलाऊं कि मैं बेकसूर हूँ? मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया। मामा चाहे तो जिससे मर्ज़ी पूछ ले। यूएसए में मेरे जितने कॉन्टैक्ट्स हैं, मामा चाहे सबसे मेरी गवाही ले ले, लेकिन बाखुदा मेरे किरदार पे यूँ शक ना करें। उसे दुख था तो सिर्फ इस बात का, वो अपनी माँ का दिल दुखाने का बायस बना। सारा हसन से तो वो कोई न किसी न किसी तरह निबट ही लेता, लेकिन पहला मसला मामा का था। वो उसका यकीन करती तो फिर था ना, वो तो शायद उसकी आवाज़ सुनने की रवादार नहीं थी। आप फिक्र मत करें भाई, मैं मामा को ज़रूर समझाऊंगी, अभी नहीं, वक्ती गुस्सा है। अभी सारा की बातों ने उनके दिल पर बहुत गहरी चोट लगाई है। ये ज़ख्म कुछ मद्धम हो तो मैं उनसे ज़रा स्वभाव से बात करूँगी। मुझे उम्मीद है वो ज़रूर सच और झूठ को परख लेंगी। आप ज़्यादा टेंशन ना लें। रहमा ने उसे तसल्ली दी तो उसने मशकूर नज़रों से अपनी छोटी बहन की तरफ देखा। Thanks रहमा, कम अज़ कम तुमने तो मुझे समझने की कोशिश की। अगर तुम भी मुझे गलत समझती तो मैं यकीनन तैश में आकर कुछ कर लेता। Thanks तो मुझे आपका कहना चाहिए कि आपने इतनी दूर होते हुए भी हमारे एतमाद को ठेस नहीं पहुंचाई। अब आप बैठिए, मैं आपके लिए खाना गर्म करके लाती हूँ। सारा दिन कुछ खाया पिया भी नहीं आपने। वो उठकर किचन में चली गई तो शहज भी किसी कदर मुतमईन होते हुए फ्रेश होने चला गया। तुम हर वक्त किचन में घुसी क्या करती रहती हो? वो किचन में खड़ी रात के खाने की तैयारी कर रही थी जब अयाज उसके अकब से आकर बोला। वो उछल के मुड़ी। मैं खाना बना रही हूँ। वो मुश्किल थूक निगलते हुए उसने जवाब दिया और दोबारा अपनी तवज्जो हंडिया की तरफ मरकूज़ करना चाही, लेकिन अयाज की मौजूदगी में ऐसा करना उसके लिए खासा मुश्किल बल्कि नामुमकिन ही था। उसकी सर ता पा जायज़ा लेती निगाहें बार बार उसका इर्तकाज़ तोड़ देती थी और आजकल तो वैसे ही अयाज से बहुत खाइफ रहने लगी थी। वो उसके साय से भी भागती थी। अयाज का रोज़ बरोज़ बदलता रवैया और आदात उसे मुसलसल परेशान किए रखती थी। पहले तो वो कभी कभार तन्हाई का फ़ायदा उठाते हुए वो उसका हाथ पकड़ लेता था, लेकिन अब तो वो इतना निडर होता जा रहा था कि ताई अम्मी की मौजूदगी का भी लिहाज न करता था और नसीम बेगम भी सब कुछ देखने सुनने के बावजूद यूँ नज़रअंदाज कर देती गोया कुछ हुआ ही ना हो। अगरचे वो हर वक्त खुद को बड़ी सी चादर नुमा दुपट्टे में लपेट के रखती थी, इसके बावजूद अयाज के अंदर तक खोजती गहरी निगाहें उसे पसीना पसीना किए देती। उसकी नमाजें और दुआएं तवील होती जा रही थी। वो हर वक्त अपने रब से अपनी इज्जत और असमत की हिफाजत मांगती थी। छोड़ो तुम ये फजूल काम। उसने चम्मच उसके हाथ से छुड़ाते हुए उसका रुख अपनी तरफ मोड़ा। छोड़िए मुझे अयाज भाई, दुरुस्ती से कहते हुए उसने एक लम्हे से पहले अपना हाथ वापस खींचा था और उसे फासले को बढ़ाते हुए कदरे दूर हो गई। गुस्सा, हया और घबराहट की मिली जुली अमेजिश ने उसकी गुलाबी रंगत को सुर्ख कर डाला था। लंबी घनेरी मुड़ी हुई पलकें उठती गिरती कदरे सहमी हुई थी। अतराफ से निकली <clears throat> बालों की लिट्टें नम होने के बायस चेहरे से लिपटी जा रही थी। गुलाबी पंखड़ी पर पंखड़ी नुमा होंठ बाहम एक दूसरे में पेवस्त। हुस्न खूबसूरती का ये पैकर अयाज़ अकरम की कमज़ोरी बनता जा रहा था। दिन ब दिन उसके जज्बात उर्वा शहाब के लिए शिद्दत इख्तियार करते जा रहे थे। उसका झिझकना, कतराना, गुस्सा करना अयाज़ की शिद्दतों को मज़ीद हवा देता था और वो उसे पाने की चाह में पागल हुआ जाता। तुम मुझे भाई मत कहा करो मेरी जान, सारा मूड गारत हो जाता है। दो कदम आगे बढ़ाते हुए उसने दरमियानी फासला ख़त्म किया और इससे पहले कि वो मज़ीद कोई गुस्ताखी करता और वह उसका इरादा भामते हुए करंट खा के पीछे हुई और तीर की मानी दरवाजे की तरफ लपकते हुए उसकी पहुँच से दूर हुई। तुम्हारा ये गुरेज तो और भी मुझे मकनातीस की तरह अपनी जानिब खींचता है। ऐसे में तो और भी दिलकश और दिल नशीन लगती हो। वो एक आंख दबाकर खबासत से हंसा तो वो उर्वा पूरी जान से जल गई। शर्म आनी चाहिए आपको मुझसे ऐसी बेहुदा गुफ्तगू करते हुए। मैं आपके लिए निदा और रिदा की तरह ही हूँ। गम गुस्से से उसकी हालत गैर होने लगी तो वो फट पड़ी। निदा और रिदा? उसने एक बुलंद कहका लगाया। इससे पहले कि वो मज़ीद कोई पेश रफ्त करता, निदा दरवाजे से नमूदार हुई। तुम्हारे स्कूल की प्रिंसिपल मिसेस शराजी तशरीफ़ लाई हैं, तुम्हें बुला रही हैं। मुखातिब यकीनन वही थी। मिसेस शराजी? उसे हैरत का शदीद झटका लगा था। सवालिया नज़रों से उसने दोबारा निदा की तरफ देखा, जो माथे पे सिलवटे लिए कीना तोज़ नज़रों से उसे ही देख रही थी। मैं तुम्हारी नौकर नहीं लगी, जाकर देख लूँ खुद ही। इंतहाई रखाई से कहते हुए वो कहर भरी नज़र उस पर डाल के मुड़ गई। आलम हैरत में ज़ेर लब बुड़बुड़ाते हुए वो ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गई। अस्सलाम वालेकुम। अंदर दाखिल होते हुए उसने सबको मुश्तरका सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो उर्वा? मिसेस शराजी बाकायदा उठकर उसके गले मिली तो अपने इंतहाई रफ हुलिये पे उसे जी भर के नदामत हुई। उनके हमरा एक और डिसेंट सी खातून थी, वो भी बहुत प्यार और मोहब्बत से उससे मिली थी और वह उनके आम पे हैरान होते हुए उनसे कदरे फासले पर रखे सिंगल सोफे पे बैठ गई। मैं बिल्कुल ठीक हूँ मैडम, आप कैसी हैं? खुद को किसी हद तक नॉर्मल करते हुए उसने उससे दरियाफ्त किया। अरे भाई, ये मैडम वैडम तो तुम स्कूल तक ही महदूद रखो, यहाँ तो तुम मुझे आंटी कह सकती हो। उन्होंने मुस्कुराते हुए नरमी से उसे टोका तो उसने भी जवाबन मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाया था। इनसे मिलो, ये मेरी बहुत अच्छी दोस्त और अजीज़ा हैं, राहत। अब के उन्होंने अपने बराबर बैठी उसी सोबर सी खातून की तरफ इशारा किया तो वो उनसे रस्मी कलमात अदा करने लगी। आप लोग ज़रा बैठकर गपशप लगाइए, मैं अभी आती हूँ। नसीम बेगम उन्हें बातें करता छोड़कर बाहर निकली। निदा लाउंज में बैठी कोई मूवी देख रही थी। रिदा आज अपनी किसी दोस्त की पार्टी में इनवाइट थी, उसे आज लेट नाइट आना था। हमने अभी तक उन फजूल ख़वातीन को बिठाया हुआ है, चलता करे उन्हें। मुझे समझ नहीं आती ऐसे कौन से सुरखाब के पर लगे हुए हैं उस शहजादी में कि इतने अच्छे घराने को उस जैसी फ़कीरनी पसंद आ गई। निदा ने तो जब से मिसेस शराजी और राहत बेगम का मुद्दा सुना था, वो तो तब से ही जली भुनी बैठी थी। बस नहीं चल रहा था कि उर्वा के हसीन चेहरे को झुलसा के रख दे। वो अपनी माँ को देखते ही शुरू हो गई थी।
तुम अभी बच्ची हो, जो मैं सोच सकती हूँ तुम्हारा ज़हन कभी भी वहाँ तक रसाई हासिल नहीं कर सकता। नसीम ने अपनी नखरेली बेटी को चमकारते हुए कहा तो वो हूँ कह कर रह गई। तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं उस मीसनी उर्वा का रिश्ता राहत के बेटे से कर दूँगी कि वो सारी उम्र अमेरिका जैसे शानदार मुल्क में गुजारे, वहाँ तो मेरी बेटी निदा ही जाएगी। तुम देखना तो सही, मैं दोनों ख़वातीन को कैसे शीशे में उतारती हूँ। उर्वा के बारे में तो ऐसी ऐसी बातें करूँगी कि वो खुद ही उसका नाम लेने से कबल कानों को हाथ लगाएँगी और तुम्हारे लिए हाँ करवा के दम न लिया तो मेरा नाम भी नसीम बेगम नहीं। उन्होंने सीना ठोक कर कहा। वाह भाई, मेरे ज़हन में वाकई ये बात नहीं आई थी। निदा तो खुशी से उछल पड़ी। अमेरिका जैसे मुल्क में रिहाइश पजीर होना उसका बचपन का ख्वाब था। अरे मेरी मासूम भोली भाली बच्ची, तुम क्या जानो दुनिया के बखेड़े। अब ज़रा जल्दी से देखो अयाज कहाँ है, उसे कहो बाज़ार से खाना ले आए और तुम भी ज़रा अच्छे तरीके से मिलो और कहना मैं किचन में आपके लिए खाना तैयार कर रही थी, ज़रा इखलाक से मिलना। वो उसे ताकीद करते हुए खड़ी हो गई। बस बहन, हमने तो कभी उर्वा में और अपनी औलाद में फ़र्क नहीं किया। मैं तो सबसे यही कहती हूँ, मेरी दो नहीं तीन बेटियाँ। ये मैट्रिक में थी जब इसके वालिदैन रोड एक्सीडेंट में चल बसे। बस तब से अब तक मैंने इसे सीने से लगा के रखा। लहजे में दुख और सारे जहान का प्यार समेटते हुए वो दोनों ख़वातीन को इम्प्रेस करने की कोशिश में दो चार आंसू भी खींच लाई थी। तुम्हें तो मैंने रुसवाइयों का अज़ाब न सौंपा शहस उस्मान, तो मेरा नाम भी सारा नहीं। तुम्हारे जैसे कितने मर्दों को मैंने सीधा किया और उंगलियों पर नचाया, तुम क्या चीज़ हो मेरे आगे। गम गुस्से से वो अंधी हुई जा रही थी। अपना पहला वार खाली जाते देखकर वो अपनी ही चोट पे बुलबुलाई हुई थी। अपनी तरफ से तो उसने अपने ड्रामे में कोई झोल न छोड़ी थी, फिर पता नहीं कैसे शहज़ के घर वालों पर उसकी हकीकत खुल गई। वो तो अगरचे अब भी अपनी बात पे मजबूती से कायम थी, ताहम शहज़ की फैमिली की तरफ से उसकी पजीराई अब मफकूद हो गई थी। जब से उसे पता चला था कि शहज़ की वालदा आजकल उसके प्रपोज़ल के लिए सरगर्दा है, बल्कि उन्होंने लड़की भी पसंद कर ली, उसे तब से किसी करवट चैन नहीं आ रहा था। बलाखिर अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल करते हुए उसने लड़की का नाम और एड्रेस वगैरह पता करवा लिया था और नया मंसूबा तरतीब देते हुए आज वो उनके घर बैठी थी। थोड़ी देर कदरे फरबी माइल खातून और उनके हमराह एक यंग सी लड़की अंदर दाखिल हुई थी। हम्म, कुछ ऐसी ख़ास भी नहीं है। अपने तौर पर उसने उसी लड़की उर्वा तसव्वुर कर लिया था। आंटी मैं सारा हूँ, उसने खड़े होकर बड़े मुअद्दब लहजे में उनसे कहा था। उसका ये ताज़ीमी अंदाज़ नसीम बेगम को बहुत भाया था। वैसे भी वो इंतहाई चापलूस और खुशामद पसंद तबीयत की मालिक थी और यही खूबियाँ उनकी औलाद में भी मौजूद थी। ये उर्वा है, उसने उनके बराबर बैठी लड़की की तरफ इशारा करके पूछा। नहीं, ये मेरी बेटी निदा है, उर्वा तो स्कूल पढ़ाने गई है, उन्होंने कहा तो वो एक लम्हे के लिए सोच में पड़ गई, क्योंकि वो तो उर्वा की मौजूदगी में बातचीत करना चाहती थी। माशाल्लाह बहुत प्यारी है आपकी बेटी, उसने खुशामद का सहारा लेकर बात का आगाज़ करना चाहा। निदा की गर्दन तफाकुर से अकड़ गई थी।
बस बेटा, मेरी तो दोनों बेटियां ही अपनी मिसाल आप हैं। सॉरी बेटा, लेकिन मैंने तुम्हें पहचाना नहीं। उन्होंने तफ़ाख़ुर से तारीफ़ समेटते हुए अपनी उलझन को रफ़ा करना चाहा। जी, ये मेरी आपसे पहली मुलाकात है। एक्चुअली मैं यूएसए में मुकीम हूँ और चंद दिन पहले ही पाकिस्तान आई हूँ। मुझे पता चला कि उर्वा की आपकी भतीजी है ग़ालिबन, जिसकी आप कल रिश्ते की बातचीत चल रही है। उसने बड़े स्वभाव से बात का आगाज़ किया। चल तो रही है, लेकिन अभी कुछ फ़ाइनल नहीं हुआ, बल्कि अभी तो उनकी तरफ से पैगाम आया। मैं बीमार हो गई थी, जिसकी वजह से लड़के को देखने अभी तक नहीं जा सकी। नसीम बेगम ने अंदर ही अंदर हैरान होते हुए उसे जवाब दिया। निदा के कान भी फ़ौरन खड़े हो गए थे। उन दोनों माँ बेटी को चौंकना को चौंकना फितरी अमल था, जिसके आसार उनके चेहरों से भी नुमायाँ थे। मैं इसी सिलसिले में आपकी तरफ आई हूँ आंटी। शायद आपकी कोई नेकी काम आ गई थी जो मुझे इस रिश्ते के बारे में पता चल गया, तो मैं फ़ौरन आपका एड्रेस मालूम करके आप तक पहुँच गई। लहजे को रक़्क़त आमेज़ बनाते हुए उसने आवाज़ में दुनिया भर का अखलास समोते हुए कहा था। आप जो भी कहना चाहती है खुलकर बात करें। फितरी तजस्सुस ने सर उभारा था, सो इस दफ़ा निदा को बदलना पड़ा कि सारा की खामोशी ने उसे बेचैन कर दिया था। मैं शहस उस्मान की वाइफ हूँ। नज़रें झुकाते हुए उसने सुस्कारी ली। क्या? उन दोनों के मुंह खुल गए। वह से आंखें फाड़े उसे देखने लगी। जी, शहस ने दौरान तालीम ही मुझसे शादी कर ली थी। हमारी शादी को एक साल हो गया आंटी। मैं आपको खुदा का वास्ता देती हूँ, आप उसकी ज़ाहिरी शक्ल सूरत पे मत जाइएगा। वो इंतहाई कमीना, लालची और ख़बीस इंसान है। उसका काम ही यही है। वो हर साल जब भी पाकिस्तान आता है तो किसी न किसी खूबसूरत लड़की को फंसा कर उससे शादी कर लेता है और बैरून मुल्क जाकर उनको फ़रोख्त कर देता है। फिर वो लड़की कहाँ जाती, किसी को इसकी कोई ख़बर नहीं मिलती। न जाने कितनी लड़कियों की ज़िंदगी बर्बाद कर चुका है। मैं उसके स्याह करतूतों से आगाह हो चुकी हूँ और कुछ मेरा फैमिली बैकग्राउंड बहुत स्ट्रॉन्ग है, इसलिए वो मुझसे अपना मकरूह इरादा पूरा नहीं कर सकता, लेकिन मुझे डाइवोर्स देकर आज़ाद भी नहीं कर सकता। वो सांस लेने को रुकी, जबकि उन दोनों को तो सांस भी शायद कहीं सीने में अटक गया था। मैंने उसके शर्मनाक अफ़आल से उसके घर वालों को भी आगाह किया, मगर वो भी उसके साथ शरीक है। मुझे कुछ दिन बाद वापस चले जाना है। मैंने सोचा जाते जाते आपके साथ ये नेकी कर जाऊं, शायद इसके सिले में मेरी ज़िंदगी में कुछ सुकून आ जाए कि मैंने एक ज़िंदगी तबाह होने से बचा ली। चेहरा आंसुओं से तर बतर हो रहा था। बहुत शुक्रिया बेटा, तुमने हमें आगाह कर दिया। भला आखिर नसीम बेगम को ही होश आया तो उन्होंने इखलाकन उसका शुक्रिया अदा किया। ये तो मेरा फ़र्ज़ था कि मैं भी एक औरत हूँ, मैं नहीं चाहती कि जिस कर्ब से मैं गुज़र रही हूँ कोई और भी इससे दो चार हो। वो इस वक्त इतनी नेक और पारसा बनी हुई थी कि उसकी नज़ीर मिलना मुश्किल था। अच्छा आंटी, मैं चलती हूँ, ये मेरा कार्ड रख लें, इस पर मेरा यूएसए और पाकिस्तान दोनों के कॉन्टैक्ट मौजूद हैं। इसके अलावा आप अपने तौर पर भी चाहें तो शहज़ के बारे में मालूमात ले सकती हैं, लेकिन अक्सरियत उसके असल चेहरे से बेखबर है।
उसने खड़े होते हुए गार्ड कार्ड बैग से निकाला और नसीम बेगम की तरफ़ बढ़ाते हुए बावसूक लहजे में बोली, बैठिए, खाना खा के जाइएगा। निदा ने भी हैरत के झटके से निकलते हुए आदाब मेज़बानी निभाने चाहे। नहीं, मैं चलती हूँ, एक ज़रूरी काम है मुझे। आप लोग मेरी बातों पर गौर ज़रूर कीजिएगा और खुदारा एक और ज़िंदगी को पामाल मत कीजिएगा। वो जाते जाते फिर मलतजी हुई। शुक्रिया बेटा, बहुत शुक्रिया। नसीम बेगम ने तशक्कुर अमेज़ निगाहों से उसे देखा तो वो मुतमईन सी होके अलविदाई कलमात कहते रुखसत हो गई। देखा मेरा शक सही निकला, कहीं कोई ना कोई गड़बड़ मौजूद है, वरना इतने अच्छे घराने के लिए ये ये यही रह गई है। सारा के जाते ही निदा ने माँ की तरफ़ मुतवज्जे होकर बोली, उसके अंदर सुकून उतर रहा है, जो हसद और जलन वो उस दिन से हरवा के लिए महसूस कर रही थी, सारा ने उस पर ठंडे छींटे डालकर उसको पुरसकून कर दिया था। अब पहली फुर्सत में उन लोगों को फ़ोन करके मना कर दे कि हम संडे को नहीं आ रहे। निदा वही मुतमईन सी होकर सोफे पर दराज हो गई। नसीम बेगम किसी गहरी सोच में गर्क थी। हम संडे को ज़रूर जाएँगे और निकाह की डेट फिक्स करके आएँगे। बल आखिर सोच के समंदर से निकलते हुए उन्होंने अपना फैसला सादिर किया तो निदा उछल के बैठी। हमें आपका ख्याल है कि सारा झूठ उसकी आँखों में बेपनाह इस्तिजाब उमड़ आया था। अपनी माँ का ख्याल सुनकर तुम्हें कितनी दफ़ा समझाया कि तुम अभी बच्ची हो, वहाँ तक कभी भी नहीं पहुँच सकती जहाँ तक मेरी सोच है। वो उसकी बात काट कर बोली तो निदा ने ना समझने वाले अंदाज में माँ की जानिब देखा। उसकी आँखों में तैरती हैरत और उलझन बहुत वाज़ेह थी, जिसे समझते हुए नसीम बेगम ने मुस्कुराते हुए उसे आगाह किया, तुम्हें नहीं पता मैं अयाज की वजह से कितनी परेशान हूँ। वो जिस तरह उर्वा के लिए उतावला हो रहा है, कुछ खबर नहीं क्या कर गुजरे। अभी इस्लामाबाद जाने से पहले वो मुझसे इस हवाले से बात करके गया था। मेरा इकलौता लाडला बेटा और मैं उस डाइन के हवाले कर दूँ ताकि ये अपनी तमाम नातमाम ख्वाहिशात के बदले हमसे ले। मैं तो सोच रही थी कि अयाज के पीछे से ही इसका कोई बंदोबस्त हो जाए। अब अल्लाह ने खुद ही बंदोबस्त कर दिया। अच्छी बात है, यहाँ कहीं दूर दफ़ा हो जाएगी हमारी बला से उस डाइन का जो मर्ज़ी करे, बस हमारी जान छूट जाएगी। वैसे भी शक्ल सूरत कमीनी की ऐसी है, जो भी देखे फरेफ्ता हो जाए। कल कला को किसी ने पसंद कर लिया या खुद ही किसी के साथ भाग वाग गई तो हम क्या कर सकते हैं? उल्टा बदनामी हमारे हिस्से आएगी। अच्छा है ना, अब दुनिया की नज़रों के सामने भी सुरखरू हो जाएँगे और ये बला भी अंधेरे कुएँ में गिर जाएगी, सांप भी मर जाएगा और लाठी भी ना टूटेगी। उनके शातिराना ज़हन ने बड़ी दूर की सोची थी। वो इंतहाई मकार और अयार औरत थी। वाह मम्मी, मैं तो आपकी फ़ैन हो गई हूँ। निदा के मुँह से बेसाख्ता निकला था। अगरचे वो उर्वा के हुसन से बहुत जलती थी और दिल में उसके लिए कीना, बुग़्ज़ और अदावत के जज्बात की हरगिज़ कमी न थी, ताहम इस नहज पर उसने नहीं सोचा था। अयाज़ का मैलान उर्वा की तरफ़ साफ़ ज़ाहिर हो रहा था। वो और रिदा देख देख कर कुड़ती थी, ताहम अयाज़ के सामने दो टोक बात करने से वो भी झिझकती थी कि अयाज़ बेहद गसीला शख्स था। अलबत्ता अपने अंदर का सारा जहर वो उर्वा के सामने निकालने से हरगिज़ नहीं चूकती थी। आप फिर अयाज़ के आने से पहले पहले इस मामले को निपटा लें, क्योंकि उसकी मौजूदगी में तो मुश्किल हो जाएगी। वैसे भी मिस्टर शहज सिर्फ़ दो माह के लिए पाकिस्तान आए हैं, उनकी वालदा को भी खासी जल्दी है। निदा अब चाह रही थी कि जल्द से जल्द ये मामला निपट जाए, क्योंकि अयाज़ के इरादे उसे ख़तरनाक लग रहे थे।
तुम फ़िक्र न करो, मैं अयाज़ के आने से कबल ही निकाह करवा दूँगी, फिर उसे खुद ही संभाल लूँगी और रुखसती भी जल्द ही हो जाएगी। सादगी के आड़ में हम खर्चे से बच जाएंगे। वो अब बिल्कुल मुतमईन हो गई थी। गुज़श्ता कई दिनों से वो जिस मसले की वजह से परेशानी का शिकार थी और ख़ुद ब खुद ही हल हो गया था। माँ को आसूदा देखकर निदा भी हल्की फुल्की हो गई थी। तन मन अपना खाक किया, फिर नगरी एक बसाई थी। जाते समय जो पलट के देखा, एक एक ईंट पराई थी। किसकी जा ज़ंजीर हिलाते, किससे जा करते फरियाद। अपने साथ तो एक खुदा था, उसके साथ खुदाई थी। वो अभी तक आलम हैरत में हकदक स्टेज पे बैठी थी। बेयकीनी सी बेयकीनी थी। सब कुछ इतनी जल्दी जल्दी तय हुआ था कि यकानो यकीन की मंजिल तक पहुंचना दरकार, वो तो अभी तक हैरत के साहिल पे ही खड़ी थी। कल ताई अम्मी ने उसे बताया था कि कल तुम्हारा निकाह है। उसके असाब पर बम फटा था। उससे ना राय ली गई थी, ना मशवरा तलब किया गया था, जो उसे चूं चरा का भी हक मिल सकता। अगर उसे अयाज़ की तरफ से ख़तरा ना होता तो शायद वो कोई एहतजाज कर सकती, क्योंकि अपनी ताई की फितरत से तो वो भी आगाह थी कि अपनी बेटियों की मौजूदगी में वो उसकी शादी के बारे में इतनी क्यों फ़िक्रमंद हो गई हैं। ना तो कोई इतना लंबा चौड़ा इंतज़ाम किया गया था और ना ही ज़्यादा मेहमान थे। अलबत्ता लॉन में छोटा सा स्टेज और कुर्सियाँ वगैरह लगाकर कदर बेहतर इंतज़ाम था और नसीम बेगम की जहेज़ के झंझट से भी जान छूट गई थी। कुछ देर बाद मुबारक सलामत का शोर उठा था। यकीन और बेयकीनी के दरमियान डोलते हुए उसने कब पेपर साइन किया उसे खुद खबर न हुई थी। अलबत्ता जब शहज़ उस्मान को उसके पहलू में लाकर बिठाया गया तो हर तरफ से बुलंद होने वाले तौसीफ़ी कलमात ने उसे अच्छा खासा कंफ्यूज कर दिया था। वो खुद में सिमटी सी बैठी थी। अब जो दिल राग अलाप रहा था, जो शोर धड़कनों में बरपा था, उसका एहसास पर एहसास और हर जज्बे से जुदा था। माशाअल्लाह, चश्मे बदूर, ये ग़ालिबन शहज़ की वालदा हैं, उसने दिल ही दिल में क़यास लगाया, क्योंकि यही खातून उस दिन मिसेस शराज़ी के साथ थी और अभी भी चटाचट उसकी बलाएं ले रही थी। चांद सूरज की जोड़ी है, मिसेस शराज़ी ने करीब आकर कहा तो उसका झुका हुआ सर शर्म से मज़ीद झुक गया। हथेलियां पसीने से भीग रही थी। आज का जोड़ा उसके ससुराल से आया था और ब्यूटिशन भी उनकी तरफ से ही आई थी, क्योंकि नसीम बेगम ने साफ कह दिया था हमारे में दुल्हन को घर से बाहर नहीं निकालते। उसने तो ढंग से आईना भी नहीं देखा था कि वो कैसी लग रही है। पहली दफ़ा तो वो यूँ तैयार हुई थी, वरना अमूमन तकारीब में भी उसका सर झाड़ और मुंह पहाड़ टाइप हुलिया ही हुआ करता था। बारह तारीख को शहज़ की फ़्लाइट है, बस इससे पहले पहले आप रुखसती की तारीख रख दें, राहत ने निहाल होती नज़रों से बेटे और बहू को देखते हुए नसीम बेगम से कहा। उन्हें वो दिन याद आ गया जब वो किसी काम से मिसेस शराज़ी से मिलने उनके स्कूल गई तो वहीं उन्होंने उर्वा को देखा था। उस और बस वहीं उन्होंने उसे शहज़ पसंद आ गया था। आपकी अमानत है अब तो, आप जब चाहें ले जाएं, बेटियां तो होती ही पराया धन है। नसीम बेगम ने बदिक्कत अपने लहजे को पुरनम बनाया था, वरना अज़ाब सर से टल जाने पर उनकी खुशी हद से सवा थी। बस तो फिर अगले ही हफ्ते की डेट रख लेते हैं, मिसेस शराज़ी ने इज़हार ख़याल किया। जी बहन, हमें अब एक एतराज़ हो सकता है। नसीम बेगम ने तो गोया इनकसारी की हद ही कर डाली थी।
भाभी, आपको छोड़कर जाने को तो बिल्कुल दिल नहीं कर रहा, लेकिन मजबूरी है, मगर आप फ़िक्र मत करें, हम अगले ही हफ़्ते आपको बाकायदा ले जाएँगे। जाते हुए रहमा ने बहुत मोहब्बत से उसके हाथ दबाते हुए कहा था। बारे हया से उसके लिए पलकें उठाना दो भर हो रहा था। जाने से पहले शायद ने बहुत भरपूर नज़रों से उसका जायज़ा लिया था। नज़र और अंदाज में इस्तेहकाक खुद ब खुद ही सिमट आया था। आप ही किया मेरे भाई, बस एक हफ़्ता इंतज़ार कर लो। उसके इर्तकाज़ को महसूस करते हुए सालक ने उसे छेड़ा तो वो बड़े भरपूर अंदाज में मुस्कुराया था। उर्वा को तो रहे सहे औसान भी ख़ता हो गए, पलकें उठाती गिराई गिराती बेहद कंफ्यूज होती वो उस वक्त बेहद दिलकश लग रही थी। रात को ये खूबसूरत तकरीब अपने इख्तिताम पर पहुँची थी। खिलाफ तवक्को किसी ने उर्वा को कुछ नहीं कहा था, न तंज, न ताना, न कहर बरसाते जुमले, न कारदार नज़रें। वो खामोशी से अपने बिस्तर पर चली गई। एक बात तो तय थी कि आज की रात नींद उसकी आँखों से कोसों दूर थी। किससे पूछकर आपने ये तमाशा शुरू किया है? अयाज दनदनाता हुआ घर में दाखिल हुआ था। वो तीनों माँ बेटियाँ मज़े से लाउंज में बैठी कोई मूवी देख रही थी, जबकि उर्वा किचन में दोपहर के खाने की तैयारी में मसरूफ़ थी। तो क़यामत की घड़ी आन पहुँची। अयाज की तेज़ गसीली आवाज़ सुन के छुरी उसके हाथ से फिसल कर फर्श पे गिरी थी। खौफ व दहशत में घिर कर उसने दहल कर सोचा। अयाज के मिजाज से वो बाखूबी आगाह थी। वो जितना खुदसर, ज़िद्दी, हठ धर्म और बदतमीज़ था, कुछ खबर ना थी क्या कर गुजरता। ए हे, किस तमाशे की बात कर रहे हो? नसीम बेगम ने समझते हुए भी अनजान बनकर लापरवाही से पूछा। बेटे के मिजाज से वो भी खाइफ ही रहती थी। मैं उर्वा के निकाह की बात कर रहा हूँ। वो दांत पीस कर घर आया। आए हाय, किस मनहूस मारी का नाम ले रहे हो? अरे वो छोकरी, उसके लक्षण देखे हैं? इससे पहले कि वो किसी से मुंह काला करे, मैंने उसका पक्का पक्का बंदोबस्त कर दिया। तुम्हारी भी जवान बहनें, अगर कल कला को कोई बात हो गई तो हम क्या कर सकते हैं? नसीम बेगम चमक कर बोली। बेटे को संभालना अगरचे उनके लिए एक दुश्वार अमर था, ताहम वो भी उसी की माँ थी। इंतहाई शातराना अंदाज में चाल चलती थी। जो भी है, मैं कुछ नहीं जानता, इस सिलसिला को जल्द से जल्द ख़त्म करें और वह इस घर से बाहर नहीं जाएगी। दुरुस्ती से कहते हुए उसने दो टोक लहजे में माँ को कहा था। ठीक है, अभी कौन सा भागी जा रही है वो, जब वक्त आएगा तो देख लेंगे। बेनियाजी से कहते हुए उन्होंने रिमोट से चैनल चेंज किया। मैं आपसे फिर कह रहा हूँ, अगर वो लड़का इस घर में आया या उर्वा ने घर से कदम निकाला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। उंगली उठाकर माँ को वार्न करते हुए वो तन फन करता बाहर निकल गया था। उर्वा सूखे पत्ते की मानिंद अंदर खड़ी लर्ज रही थी। अयाज की बातों ने उसे सर ता पा हिला के रख दिया था। इससे कुछ बईद न था, वो सब कर भी गुजरता। मनहूस मारी, नास पटी, अब दफ़ा हो जाए यहाँ से, और जब तक तेरी रुखसती नहीं होती अपने कमरे में ही बंद रहना। उसका कुछ पता नहीं तुझे उठाकर ही ले जाए, फिर ना उसकी रहोगी ना उसकी। नसीम बेगम ने किचन में दाखिल होकर उसे दो हत्थड़ रसीद किए और उसके कमरे की तरफ धकेल दिया। गिरती पड़ती वो अपने कमरे में पहुंची और अंदर से चटखनी चढ़ा ली और बकिया सात दिन उसने किस तरह पुल सिरात पे गुजारे थे वही जानती थी। कई दफ़ा अयाज और नसीम बेगम का झगड़ा उसने सुना था। वो अपने कमरे में थर थर कांपती लर्जती रहती, लेकिन बाहर निकलने की गलती नहीं करती थी। फिर उसकी रुखसती से एक दिन पहले घर में काफ़ी खामोशी थी। गालिबन अयाज घर में नहीं था, पता नहीं वो कहाँ गायब था, लेकिन उसने खुदा का शुक्र अदा किया था। अब अंदरूनी तौर पर क्या मामला था उसे मालूम ना हो सका था।
अलबत्ता अयाज़ शादी वाले दिन भी गायब था। कुछ ऐसा ज़रूर था जो उससे छुपाया जा रहा था, लेकिन वो खुद ज़हनी तौर पर इतनी डिस्टर्ब थी कि किसी और तरफ ध्यान ही नहीं दे सकी। सिल्वर और पिंक कलर के खूबसूरत लहंगे में वो पहचानी नहीं जा रही थी। ब्राइडल ड्रेस उसकी जिल्द से हम आहंग होकर उसे एक अनोखा और दिलकश रूप दे रहा था। निकाह तो पहले ही हो चुका था, खाने वाने का इंतज़ाम तो क्या किया नहीं गया था और ना ही कोई लंबी चौड़ी बारात थी। मुख्तसर से लोग थे, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह के साथ एहतमाम किया गया था। जल्दी उसकी रुखसती का शोर उठ गया था। ऐसे मौके पर किसी लड़की के क्या एहसास होते हैं? अपना घर छोड़ देने का दुख हर एहसास पर हावी होता है। वो किसके गले लग के रोती? माँ बाप के दुख को तो वो बचपन से रोती आई थी। ना कोई बहन थी, ना सहेली, ना भाई, ना कोई रिश्तेदार। इस घर से उसका सिर्फ दुख, अजियत और कांटों का रिश्ता था। कोई मोहब्बत भरा पुरखुलूस रिश्ता ना था कि वो उसे ही रो लेती। लेकिन फिर भी वो रोई थी, बेहद, बेहिसाब, बेतहाशा। वो अपनी माँ को रो रही थी। अगर आज वो ज़िंदा होती तो उसी के सीने से लग के रोती। कोई तो कंधा होता। ताई अम्मी और निदा। रिदा ने दुनिया दिखावे को उसे खूब चिमटा चिमटा के प्यार किया था। रहमा और राहत ने उसे पकड़कर गाड़ी में बिठाया था। सारा रास्ता भी उसकी बरसात जारी रही थी। उसके इतने ज़्यादा आंसू बहाने पर शहज ने बेचैनी से पहलू बदला था। घर तक पहुंचते पहुंचते उसकी हालत गैर हो चुकी थी। कुछ गुज़श्ता सात रोज़ की टेंशन, खुराक की किल्लत, अपनी ज़ात से लापरवाही रंग ला रही थी। बेहद कमज़ोरी और नकाहत के बायस उससे कदम उठाना दोभर हो रहा था। अपनी सास और नंद के सहारे वो बामुश्किल अंदर तक पहुंची थी। उसकी आंखों के गिर्द तारे नाच रहे थे, हाथ पांव बिल्कुल ठंडे और बेजान हो रहे थे। इससे पहले कि वो लहरा के नीचे आ रही होती, वो दो मजबूत बाहों ने उसे थाम लिया था। सुबह उसकी आंख खुली तो उसने खुद को एक कुशादा कमरे में मुसहरी पे लेटे हुए पाया था। अजनबी कमरा, अजनबी माहौल देखकर एक लम्हे के लिए तो वो साकित रह गई, लेकिन जैसे ही ज़हन ने कुछ काम करना शुरू किया, उसे गुज़श्ता वाक़यात याद आने लगे और अपनी मौजूदा सूरत हाल का अंदाज़ा करते हुए वो एक झटके से उठ बैठी। कल का अरूसी लिबास उसके जिस्म पर जूं का तूं था, अलबत्ता भारी भरकम दुपट्टे की जगह बारीक शफून का दुपट्टा उसे ओढ़ाया गया था और जेवर वगैरह भी उतार दिया गया था। अलबत्ता एक कलाई में कांच की चंद चूड़ियाँ मौजूद थी। उसने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई। कमरे को बड़े खूबसूरत अंदाज में सजाया गया था। ऑफ वाइट और लाइट ग्रे कलर स्कीम किसी साहिब ज़ौक़ का मुंह बोलता सबूत थी। सबसे ज़्यादा गैर ज़रूरी और फालतू उसे अपना वजूद ही लगा था उस कमरे में। ताई अम्मी ने ऐसे शानदार घर में अपनी बेटियों को ब्याहने के बजाय मुझी को ब्याह दिया। वो फिर उसी कश्मकश का शिकार हो गई जिसके ज़ेर असर वो कई दिनों से थी। कहीं लड़के में तो कोई ऐब नहीं। उसकी ज़हनी रू भटक के शहज़ की तरफ गई तो बेसाख्ता उसकी तलाश में नज़रें दौड़ाई। वो कमरे में कहीं भी मौजूद नहीं था। अलबत्ता सोफे पर उसकी शेरवानी पड़ी थी जो उसने कल ज़ेब-तन की थी। शहज़ कहाँ है? उसके दिल को बेचैनी लाहक हुई। उसी वक्त दरवाज़ा खुला और शहज़ अंदर दाखिल हुआ। वो जो दरवाजे की सिमत ही देख रही थी, हड़बड़ा कर नज़रें झुका गई। उसे जागता देखकर शहज़ एक लम्हे को ठटका और अगले ही लम्हे उसके असाब तन गए। अगर आपकी नींद पूरी हो गई हो तो प्लीज़ बेड खाली कर दे, मुझे सोना है। सपाट लहजे में बोलता वो यकीनन उसी से मुखातिब था। वो हक दक सी अपनी जगह बैठी रह गई।
जी। वो यकीनन उसके जवाब का मुंतज़िर था, लिहाजा वो सूखे लबों पर ज़बान फेरती बेड से नीचे उतर आई और अगले ही पल वो उस पर एक बेजार कुन निगाह डालने की भी ज़हमत गवारा किए बगैर अपने बेड पर दराज हो चुका था। ज़िंदगी मेहरबान तो पहले भी नहीं थी, जो वो खुद को खुशकिस्मत तसव्वुर करती कि कहीं ना कहीं तो उसके लिए भी कोई खुशी रकम होगी, ख्वाह एक आध ही सही, वो भी उसका मज़ा चखती। उसे तो ये भी मालूम नहीं था कि खुशियों का जायका कैसा होता है और ये ज़ात पर कैसे असर अंदाज़ होती है। आंसू पीने की कोशिश में नढाल होती वो वाशरूम की तरफ बढ़ गई। वहाँ उसका एक अदद सूट पहले से लटका हुआ था। फ्रेश होने के साथ उसने खूब रो के दिल की वहशत को कम करना चाहा था, लेकिन ये आंसू तो उसके मुकद्दर में रकम थे। काश वो आंसुओं से अपना नसीब भी धो सकती। खूब रो चुकने के बाद जब दिल का बोझ कदरे कम हुआ तो वो बाहर निकल आई। बेड पर दराज वो नींद की अमीक वादियों में उतर चुका था। उसने पहली दफ़ा बगौर उसे देखा। भारी बाल उलझ कर माथे पे बिखरे थे। ऊंची खड़ी नाक, आंखें बंद होने के बायस वो सिर्फ पलकें ही देख सकी थी। अनाबी होंठ बाहम एक दूसरे में पेवस्त थे। एक बाजू माथे पे जबकि दूसरा सीने पे रखे वो खासे बुरे तरतीब हुलिये में सो रहा था। उर्वा के दिल ने एक बीट मिस की थी। सरकश होती निगाहों पे पहरे बिठाती वो रुख फेर के ड्रेसिंग टेबल की तरफ बढ़ गई। गीले बाल सुलझा के उसने दुपट्टा अच्छी तरह सर पे लपेटा और नमाज फजर की अदायगी के लिए खड़ी हो गई। अभी वो ढंग से दुआ भी न मांग पाई थी कि दरवाजे पे दस्तक शुरू हो गई। उसने जाय नमाज तह करके साइड पे रखी और कश्मकश के आलम में एक नज़र सोए हुए शख्स पर डाली और दूसरी मुसलसल दस्तक हुए दरवाजे की तरफ। बिलाखिर झिझकते हुए उसने खुद ही दरवाज़ा खोल दिया। भाभी, मैं नाश्ते का पूछने आई थी। दरवाजे पे उसकी नंद रहमा थी। एकदम उसे समझ न आई कि वो क्या जवाब दे। भाई नहीं उठे अभी तक? उसके अगले सवाल ने खुद ही मुश्किल आसान कर दी थी। नहीं, सो रहे हैं, उसने मद्धम लहजे में कहा। भाभी, उनके सोने की आदत कम करें। ये रात को सोते हैं तो सुबह उठने का नाम नहीं लेते। मैं सौ सौ जतन करके उन्हें बामुश्किल उठाती हूँ। अब आपने इनकी आदत ख़त्म करनी है। वो मुस्कुराते हुए उसे अपने भाई के मुतल्लिक आगाह कर रही थी। वो फ़कत मुस्कुरा ही सकी थी। लीजिए, बातों में मैं भूल ही गई कि मामा ने भेजा था कि आपकी तबीयत पूछ कर आऊँ। रात आप बेहोश हो गई थी, डॉक्टर ने बताया था वीकनेस और टेंशन की वजह से ऐसा हुआ है। बाकी सब ठीक है, सुबह तक बिल्कुल फ्रेश होंगी। उर्वा को वो खासी बातूनी लड़की लगी। अंदर आओ, यूँ अच्छा नहीं लगता। उसका दरवाजे में ही खड़े होकर बातें किए जाना पे उर्वा को शर्मिंदगी सी हुई तो उसे अंदर बुला लिया। नहीं भाभी, जब भाई उठ जाएंगे तो फिर मैं नाश्ता दे आऊँगी, ले आऊँगी। आपके लिए मैं दूध और फल वगैरह लेकर आती हूँ, थोड़ा खाकर आप भी आराम करें। अभी वलीमा तो शाम में है, तब तक तबीयत को बहाल करें। वो खुद ही तेज़ तेज़ बोलते हुए वापस मुड़ गई तो उर्वा ने बेसाख्ता गहरी सांस खींचते हुए उसकी पुश्त को देखा और सोफे पे आकर लेट बैठ गई। दूध और फल उसे देने के बाद वो चली गई तो उसने उठकर दरवाज़ा बंद कर दिया। खाना क्या खाक था, भूख ही नहीं लगती थी। ताहम सोचों में डूबी वो कब घूंट घूंट पीते दूध का गिलास ख़त्म कर गई, उसे पता भी न चला।
शहज़ का रवैया उसके लिए नाकाबिल फ़हम था, लेकिन तकदीर का लिखा जानकर वो उस पर भी खामोश हो रही थी कि इसके सिवा चारा भी क्या था। एक नज़र उस संगदिल शख्स पर डालते हुए जो बेसुध सो रहा था, वो खुद भी सोफे पर लेट गई और कब उसकी आंख लग गई उसे खुद भी खबर ना हुई थी। इतना टूटा हूँ कि छूने से बिखर जाऊँगा, अब अगर और दुआ दोगे तो मर जाऊँगा। पूछ कर मेरा पता वक्त रायगा ना, मैं तो बंजारा हूँ, न जाने किधर जाऊँ। हर तरफ धुंध है, जुगनू है न चराग, कौन पहचानेगा बस्ती में अगर जाऊँ। ज़िंदगी में भाई मुसाफिर हूँ तेरी कश्ती, तू जहाँ मुझसे कहेगा मैं उतर जाऊँ। फूल रह जाएंगे गुलदानों में यादों की नज़र, मैं तो खुशबू हूँ फ़िज़ाओं में बिखर जाऊँगा। आज उनकी मिसेस शिराज़ी की तरफ दावत थी। चंद दिनों बाद शहज़ की फ़्लाइट थी और सबकी कोशिश ये थी कि जाने से पहले उनकी दावत कर दे। गोया एक फ़र्ज़ था जो हर कोई जल्द ही जल्द उससे सुबुकदोश होना चाहता था। शहज़ का रवैया तन्हाई में इंतहाई सर्द, सपाट और लिए दिए अंदाज़ वाला होता था। अलबत्ता अगर वो सब में मौजूद होते तो फिर बिल्कुल नॉर्मल अंदाज में उससे बात करता था। उर्वा जितना उसके रवैये पे उलझती उतना ही कम था। उसकी समझ में बिल्कुल नहीं आया था कि उसका कसूर क्या है जिसकी सज़ा उसके लिए मुकर्रर की जा रही है। वो इतने decent, high educated, well settled और हाई सोसाइटी में मूव करने वाले हैं, भला मुझसी लड़की उनके मेयार पर किस तरह पूरी उतर सकती है। बेअतनाई और बेजारी उनके हर हर अंदाज से ज़ाहिर है, तो क्या ज़बान से ये कहना ज़रूरी है कि तुम मेरी ज़िंदगी में ज़बरदस्ती शामिल की गई हो? उसने दिल में सोचा। कुछ इसी किस्म के ख़यालात से उसने खुद को बहला लिया था। तुम अभी तक तैयार नहीं हुई? वो वार्डरोब का पट थामे न जाने किन ख़यालात में गुम थी जब शहज़ ने कमरे में दाखिल होते हुए उसे कड़े तेवरों से घूरा। जी, मैं बस होने लगी हूँ, उसने गड़बड़ाते हुए जवाब दिया और जो भी हैंगर सामने आया उसे ही खींच लिया। बॉटल ग्रीन कलर में जदीद तराश खराश का यह सूट खालिसतन रहमा की पसंद का था। शहज़ खुद तो नहाने घुस गया था, जबकि वो उसके सर्द रवैये से खाइफ होती जल्दी जल्दी तैयार होने लगी। जब तक वो नहा के बाहर निकला वो तकरीबन तैयार थी। ड्रेसिंग के सामने बैठी वो कलाई में कंगन चढ़ा रही थी। शहज़ को देखकर उसने जल्दी से फैला फैलावा समेटा और नेकलेस निकाल कर पहनने लगी। अजीब मुसीबत है, नेकलेस का हुक लगा हुक था कि अड़ियल टट्टू की तरह अड़ गया था, लॉक लगने के नहीं दे रहा था। वो झुंझलाई और एक मर्तबा फिर लॉक लगाने की कोशिश करने लगी। शहज़ पीछे खड़ा ये सब देख रहा था। उर्वा के झुंझलाने पर वो दो कदम आगे बढ़ा। उर्वा को आईने में उसका अक्स नजर आ रहा था। उसे अपनी जानिब बढ़ता देखकर वो दम बखुद रह गई। नेकलेस पर गिरफ्त खुद ब खुद कमज़ोर पड़ गई थी। उसके लम्स के तसव्वुर से ही वजूद में सनसनी खेज़ सी लहर दौड़ गई। वो आगे बढ़ा और करीब, बिल्कुल उसके करीब झुकते हुए ड्रेसिंग पर पड़ा ब्रश उठाया और नहायत इत्मीनान से ब्रश करने लगा। उर्वा की खुश फहमी पल भर में गारत हो गई थी। मैं इतनी खुश नसीब कहाँ? वो खुद पर तंजिया सी हँसी हँसी और नेकलेस समेत कमरे से बाहर निकल गई। रहमा, ये मेरे नेकलेस का लॉक तो लगा दो, मुझसे नहीं लग रहा। वो रहमा की तलाश में किचन में चली आई। बस दो मिनट भाभी, मैं हाथ धोकर आती हूँ, आप लाउंज में बैठिए। वो मैंगो के टुकड़े जूसर में डालते हुए बोली तो उर्वा सर हिलाते हुए बाहर लाउंज में आ गई। लाइए भाभी। वो हाथ धोकर लाउंज में आकर उर्वा से मुखातिब हुई तो उर्वा ने फ़ौरन नेकलेस उसकी तरफ बढ़ा दिया। जल्दी करो उर्वा। ऐन उसी वक्त शहज भी अंदर दाखिल हुआ। भाई आ गए। ये ले भाई, अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे, अपनी मिसिस के गले में नेकलेस पहना दे। रहमा ने उसे देखते ही शरारत से कहते हुए नेकलेस उसकी तरफ बढ़ा दिया। Why not? शहज ने बड़ी खुश दिली से नेकलेस पकड़ा और उर्वा की गर्दन में डालकर लॉक लगा दिया। बस एक लम्हा लगा था, उसके पुरहदत हाथों का लम्स उसकी रीढ़ की हड्डी तक में सनसनाहट दौड़ा गया था। एक लम्हे में उसकी पूरी हस्ती तह बाला हो गई थी। धड़कनों के शोर मचाते सरकश जज्बों को कुचलते हुए वो फ़ौरन पीछे हटी। चले। उसका यूँ पीछे हटना शहज ने फ़ौरन नोट कर लिया था। ओके चलो। वो कीरंग घुमाता हुआ बाहर गया तो वो उर्वा ने भी उसकी तकलीद की। मिसेस शराजी के घर उसे हाथों हाथ लिया गया था। वो खुद भी बड़े अच्छे तरीके से मिली थी और उनकी तीनों औलादें, दो बेटियाँ और एक बेटा बहुत जॉली थे। तीनों इंतहाई मुँह फट थे। तीनों मुँह फाड़ कर यूँ सवाल करते कि कई दफ़ा उसे ढेरों ढेर शर्म ने आन घेरा। बड़ी फ़िज़ा बीस साल, उससे छोटी शहाना सत्रह साल, जबकि बेटा अब्दुल्ला बारह साल का था। शहज भाई, ये बताइए कि आपको भाभी की कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद है? खाने के बाद मिसेस शराजी उन्हें गपशप लगाता छोड़ के खुद बाहर निकल गई तो फ़िज़ा ने बड़ी दिलचस्पी से उनकी जोड़ी को देखते हुए शहज से दरियाफ्त किया। मुझे सारी ही पसंद है। उसने तो गोया मसला ही हल कर दिया। सारी तो पसंद है, लेकिन कौन सी चीज़ सबसे ज़्यादा पसंद है? शहाना ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। हम्म। दाएं हाथ की उंगली होंठ पे रखते हुए सर ऊंचा करके उसने सोचने की एक्टिंग की। स्माइल। बलाखिर कुछ देर बाद उसने कहा तो वो दोनों चिल्ला उठी। ज़बरदस्त भाई, वाकई भाभी मुस्कुराती हुई कोई शाहकार लगती हैं। उनके कमेंट्स ने उर्वा को अच्छा खासा कंफ्यूज कर डाला था। अच्छा भाभी, अब आपकी बारी है, आप बताइए शहज भाई की सबसे अच्छी चीज़ क्या है? मुझे नहीं पता। उसने जुज़ बुज़ होकर बात को टालना चाहा, लेकिन वो कहाँ टलने वाली बनाई थी, उल्टा उसके सर ही चढ़ गई। आपको नहीं पता होगा तो फिर किसे पता होगा, ज़्यादा छुपाने की ज़रूरत नहीं। फ़िज़ा उसके इनकार को कतई खातिर में न लाई। बिल्कुल ये फाउल है, आपको बताना होगा। शाहाना ने भी इसरार किया। कुछ बातें राज ही रहें तो बेहतर है। उसने मुस्कुराते हुए दोनों बहनों को देखा। अलबत्ता शहज को उसकी मुस्कुराहट बहुत पुरअसरार लगी थी। उसने बड़ी खोजती नज़रों से उसके तासुरात जांचना चाहे। नो वे। वो दोनों यकज़बान चिल्ला उठी। आपको बताना होगा, नहीं तो हमारी तरफ से आपका बायकॉट है। फ़िज़ा अब धमकी पर उतर आई। अच्छा। वो मुदर सी हंसी, फिर मद्धम लहजे में बोली, आंखें।
शहज को हैरत का शदीद झटका लगा था, अगरचे वो जानता था उसमें कुछ हकीकत नहीं, क्योंकि उसने कभी भी उर्वा को उससे गौर से देखते हुए नहीं पाया था। उसकी मौजूदगी में वो अक्सर नज़रें झुका के ही रखती थी। देखा, भाभी कितनी छुपी रुस्तम निकली, शहाना ने ज़ोर से कहका लगाया, जबकि उर्वा अपने माथे पे आए पसीने को साफ करती शहज के सामने बहुत कंफ्यूज हो रही थी। चले सब लोग एक अच्छा सा पोज बनाएं, मुझे तस्वीर लेनी है। अब्दुल्ला हाथ में मोबाइल पकड़े किसी कोने से नमूदार हुआ था। ज़रूर, क्यों नहीं, शहाना ने शहाना झट से बोली और वो चारों के बड़े सोफे पर बैठ गए। शहज के साथ उर्वा, फिर फ़िज़ा और शहाना थी। भाई इधर करे ज़रा, भाभी को पता तो चले बीवी कौन सी है, इतना गैप कुछ जच नहीं रहा। बारह साल अब्दुल्ला के मुंह से ऐसी बात सुन के उर्वा को अच्छी खासी शर्म महसूस हुई थी। शायद उसकी बात पे हंसते हुए खुद ही उसके करीब हो गया। उसकी इतनी कुर्बत पे उर्वा सुन ही हो गई थी। दिल पर तो पहले ही इख्तियार ना था, उसे लग रहा था वो यहीं पानी बन के पिघल जाएगी। शुक्र था कि अब्दुल्ला ने दो चार तस्वीर पर ही इक्तफ़ा किया था। शाम के साए गहरे हो रहे थे जब उनकी वापसी हुई। आज की दावत में तो वो सारा वक्त अपने दिल को ही संभालती रही थी। राहत बेगम और रहमा दोनों ही बहुत अच्छी थी। उर्वा कई सालों बाद जाके माँ के लम्स से आशना हुई थी। शहज को गए हुए हफ्ते से ऊपर हो रहा था। उर्वा सारा दिन खुद को मसरूफ़ रखने की कोशिश करती। घर के सारे काम उसने अपने ज़िम्मे ले लिए थे, जिसमें रहमा भी वक्तन फ़वक्तन उसकी मदद करवाती रहती थी। इतना आदी ना बनाओ हमें अपना कि तुम्हारे बगैर हम रह ही ना सके। अपनी उंगलियों के नरम पूरों से वो राहत के सर का मसाज कर रही थी जब उन्होंने उसका हाथ पकड़ते हुए नरमी और मुलामत से टोका, मेरे बगैर तो मैं कहाँ जा रही हूँ आपके बगैर। उनकी बात सुनकर वो किसी कदर हैरान हुई थी और अंदर कहीं दिल भी ज़ोर से धड़का था। कहीं शहज तो जाते वक्त कोई फ़ैसला नहीं कर गया, उसने धक धक करते हुए दिल के साथ सोचा। शहज के पास नहीं जाना पगली, वो तुम्हारे कागजात बनवा रहा है, बस चंद दिनों की बात है, फिर तुम्हें उसके पास जाना है। उन्हें उसकी सादगी पे टूट के प्यार आया। तो मैं आपके पास ही रह लूँगी ना, वो मुनमुनाई तो वो मुस्कुरा दी। हमारे पास भी आया करोगी, बल्कि तुम दोनों आया करोगे। अल्लाह तुम्हारे दरमियान मोहब्बत बढ़ाए, खुश हो खरम रहो। उनकी दुआओं पे उर्वा की आंखें भर आई। यहाँ तो मेरे से मोहब्बत का वजूद ही नहीं था, तो बढ़ोतरी कैसी। मैं ज़रा एक नज़र किचन में देखा हूँ, बिरयानी दम पर रखी है। बोझल दिल लेकर वो बहाना बनाकर उठ गई। राहत ने बतौर ख़ास उसकी खामोशी को नोट किया था। उसी वक्त फ़ोन की बेल ने उन्हें अपनी तरफ मुतवज्जह किया। दूसरी तरफ शहज था। उर्वा के पेपर्स तैयार हो गए? उन्होंने सलाम दुआ के बाद पूछा। उफ हो मामा, हो जाएंगे वो भी, आपको क्यों इतनी जल्दी है? दूसरी तरफ यकीनन वो बदमज़ा हुआ था। मुझे जल्दी है या तुम ताख़ीर कर रहे हो? जब तुम यहाँ थे तब भी मैं कहती तो तुम टाल मटोल कर जाते, और अब तुम्हें गए चार हफ्ते होने को आए हैं और तुम हाथ पे हाथ धरे बैठे हो। आखिर तुम्हारा इरादा क्या, मुझे एक ही दफ़ा बता दो। वो गुस्सीले लहजे में तेज़ तेज़ बोलती गई और वह जो किचन से निकलकर लाउंज में आ रही थी, राहत की बातें सुनकर वहीं रुक गई। यूं छुप के माँ बेटे की बातें सुनना थी तो ये गैर इखलाकी हरकत, लेकिन किसी नादीदा कुव्वत ने उसके पाँव रोक दिए थे। मामा, कुछ टाइम तो लगेगा ना, मेरे पास जादू की छड़ी तो नहीं कि उसे घुमाऊं और उर्वा इधर हो। उनके गुस्से में आता देखकर वो धीमा पड़ गया। नहीं नहीं, तुम लोगों की शादी हुई है, यही तो दिन है एक दूसरे को समझने के। चलो तुम्हारा जाना तो ज़रूरी था, लेकिन तुम्हें चाहिए था कि पहली फुर्सत में उर्वा के पेपर तैयार करवाते, मगर मुझे तुम्हारे तेवरों से लग रहा है कि तुम उसे ले जाना ही नहीं चाहते। कहीं सारा वाला मामला तो शुरू नहीं कर लिया तुमने। वो वाकई बेहद गुस्से में थी, इसीलिए शायद की शामत आई हुई थी। मामा, आप अभी भी मुझे ऐसा समझती हैं? सदमे के बायस उससे बोला ही नहीं गया। ऐसा ना समझूं तो कैसा समझूं? मैंने तो तुम्हें कभी उर्वा को फ़ोन करते भी नहीं देखा। मुझे तो लगता है तुमने मेरे आगे हार मान के शादी तो कर ली है, मगर अब तुम्हें ये सब कुछ बोझ लग रहा है। वो पहले ही सारा वाले मामले की वजह से शहज़ के बारे में बहुत कॉन्शियस हो गई थी। शहज़ की इतनी जल्दी शादी भी इसी सिलसिले की एक कड़ी थी। अब भी उसका उर्वा से ला ताल्लुक और बेगानगी वाला रवैया उन्हें बहुत खल रहा था। वो इसीलिए बेटे की तरफ से बदगुमान हो रही थी। ऐसी कोई बात नहीं है मामा, आप खामखा गलत फहमी का शिकार मत हो। यहाँ आते ही मुझ पर काम का लोड बहुत ज़्यादा हो गया था, जिसकी वजह से उर्वा से अभी तक तफसील से बात नहीं हो सकी। वैसे मैं वक्तन फ़वक्तन उसे फ़ोन करता रहता हूँ और मैं बहुत जल्द उसके पेपर्स तैयार करवा के भेज रहा हूँ। और अभी हमारी शादी को अरसा भी कितना हुआ है। उर्वा का मेरे बगैर उदास होना बिल्कुल फितरी अमल है। आप खामखा के वहम मत पालिए। मेरी बीवी मेरी ज़िम्मेदारी है और मैं अपनी ज़िम्मेदारी निभाना बखूबी जानता हूँ। उसने बड़ी तहम्मुल से बात को संभाला। जानता था मामा इस वक्त गुस्से में है और प्यार मोहब्बत से ही उन्हें राम किया जा सकता, वरना बनती बात भी बिगड़ जाती। फिर भी बेटा तुम ख्याल रखा करो, मसरूफियत अपनी जगह, लेकिन बीवी पर ज़रूरी तवज्जो दो। उसकी बातों का असर था कि वो नरम पड़ गई। जी बिल्कुल, आइंदा एहतियात करूँगा। अब कहाँ है उर्वा? नाचार उसे पूछना पड़ा, मुबादा मामा दोबारा ना क्लास ले डालें, वरना उसका कतई इरादा नहीं था उर्वा से बात करने का। मैं बुलाती हूँ। उर्वा, उन्होंने आवाज़ दी तो वो खुद को संभालती यूँ अकब से निकली, गोया कुछ सुना ही ना हो और अभी किचन से निकली हो। ये लो शहज़ का फ़ोन है, तुम्हें पूछ रहा है। उन्होंने सेल उसे पकड़ाया और ख़ुद बाहर निकल गई। तुम खुद नहीं कह सकती मामा से कि तुम्हें यहाँ नहीं आना? वो छूटते ही धाड़ा। जी मैंने तो कहा था, मगर मामा नहीं मानी। वो उसकी धाड़ पे सहम के बोली। तो तुम मना नहीं सकती थी या तुम्हें खुद शौक चढ़ा हुआ है दुनिया घूमने का? वो अब अपना गुस्सा उस पर उतार रहा था। मैं ऐसा कुछ नहीं चाहती। आंसू पीते हुए वो बामुश्किल बोली तो वो एक लहजा के लिए खामोश हो गया। हाँ तुम क्यों चाहोगी? वो अजीब से लहजे में गोया हुआ तो उर्वा ठटकी। खैर मैं पेपर तैयार करवाता हूँ, तुम तैयारी रखना। वो फ़ोन ऑफ कर चुका था, जबकि उर्वा उसके अजीबो गरीब रवैये पे अंदर ही अंदर उलझती अपने बेडरूम की तरफ बढ़ गई। आप इतने बेजार क्यों रहते हैं मुझसे? क्या जुर्म सरजद हुआ मुझसे? इन खूबसूरत आंखों में मेरे लिए खफगी क्यों रहती है? वो बेड के साइड का कॉर्नर पर रखी उसकी फ्रेम शुदा तस्वीर से मुखातिब थी। गहरी ब्राउन शहद रंग साहिर आंखें, जिन्होंने पहली ही नज़र में उसे शिकार कर लिया था। शायद ये उनके माबैन रिश्ते का तकाजा था या वो वाकई पहली नज़र के इश्क का शिकार हो गई थी। उर्वा को तस्वीर में भी उसकी आंखों में खफगी के तासुरात नज़र आए थे।
मुझसे मिलते हैं तो मिलते हैं चुरा के आंखें, फिर वो किसके लिए रखते हैं सजा के आंखें। मैं उन्हें देखता रहता हूँ जहाँ तक देखूँ, एक वो है कि जो देखे ना उठा कर आंखें। इस जगह आज भी बैठा हूँ अकेला यारो, जिस जगह छोड़ गए थे वो मिला कर आंखें। मुझसे नज़रें वो अक्सर चुरा लेता है फराज, मैंने कागज़ पर भी देखी हैं बना कर आंखें। उसकी तस्वीर को हाथों में थाम कर वो फूट फूट कर रो दी थी। ये सारी बातें वो तसव्वुर में तो उससे कर कर सकती थी या उसकी बेजान तस्वीर से, मगर उसके सामने वो अपने हक में एक लफ्ज़ तक नहीं बोल सकती थी कि उसने अपने हक में बोलना सीखा ही कब था। उसकी तो किस्मत ही ऐसी थी कि वो अपने हकूक़ हमेशा गिरवी रखती आई थी। ज़िंदगी से जो आज आखिरी उम्मीद थी वो भी दम तोड़ती नज़र आ रही थी। भांत भांत की बोलियाँ, भांत भांत के लोग, एक दूसरे से बेनियाज, लापरवाह, बेहिस और खुदगर्ज। वो बौखलाहट का शिकार होती अपना सूटकेस धकेलती एयरपोर्ट के अहाते से बाहर निकली। बेशुमार अजनबी चेहरों में से एक अपना और आशना चेहरा नज़र आ ही गया था। ब्लैक जीन्स पे लाइट ग्रे प्लेन शर्ट पहने अपनी तमाम तर मर्दाना वजाहत समेत वो अंदर से निकलने वाले लोगों के चेहरों को ही खोज रहा था। उसकी तलाश में बेख्तियार तशक्कुराना सांस खारिज करती वो उसकी सिमत बढ़ी। वो भी उसे देख चुका था। अस्सलाम वालेकुम, वो उसके करीब जाके बोली। वालेकुम अस्सलाम, वो उस पर एक तफसीली निगाह डालता हुआ बोला। सफ़र ठीक रहा, कोई परेशानी तो नहीं हुई? उसके हाथ से सूटकेस लेते हुए वो बड़े नॉर्मल अंदाज में रस्मी कलमात अदा कर रहा था। उन्हें देखकर कोई भी ये अंदाज़ा नहीं कर सकता था कि दोनों के दरमियान कोई गहरा ताल्लुक है। ऐसी रस्मी सी बातें तो अजनबी भी एक दूसरे से कर लेते हैं, वो तो मियाँ बीवी थे और नए नए उस रिश्ते में बंधे थे। शादी के इब्तदाई दिन तो हर किसी के रंगों से मुज़य्यन, खुशबुओं से लबरेज़, पुरकैफ़ गुजरते हैं, लेकिन यहाँ तो किसी एक चीज़ का भी तसव्वुर नहीं था। जी, कोई मसला नहीं हुआ। वो सर झुकाए उसके साथ साथ चलने लगी। घर में सब ठीक थे? वो अब डिग्गी का दरवाज़ा खोल के सूटकेस उसमें मुंतकिल कर रहा था। जी, मम्मी आपको बहुत दुआएं कह रही थी और रहमा भी, उसने कहा तो उसने सर हिला दिया। फ्रंट डोर उसके लिए वाह करते हुए वो खुद घूमकर ड्राइविंग सीट पे आन बैठा। बड़ा शौक था तुम्हें यहाँ आने का, अब पूरा करती रहना अपने शौक को। गाड़ी को रिवर्स करके फर्स्ट गियर में डालते हुए वो उस पर एक नज़र डालकर इस्तिज़ाइया बोला तो उर्वा लब कुचलने लगी। शौक जैसी अयाशी पालने के मुर्तकिब हमसे हम से बदनसीब कहाँ हो सकते हैं शहस उस्मान साहब। हमें तो बस ज़िंदगी गुजार रही है, किसी नहज पर ही सही, गुजर ही जाएगी एक दिन। उसके दिल पर यासियत के गहरे साय उतरने लगे। कोई भी जवाब देने के बजाय वो खिड़की से बाहर देखने लगी। कितनी दुआएं मांगी थी उसने यहाँ आने से कबल, काश कि वो भी ज़िंदगी को गुजार सकती, काश शहज का दिल उसकी तरफ माइल हो जाता, वो भी खुशबू, तितली, रंग, फूल से एहसासात का मज़ा चख सकती। अपने गुनाहों की उसने रो रह रो रो कर माफ़ी मांगी थी और अपने मजाजी खुदा की मोहब्बत भी, मगर लगता था अभी उसकी दुआएं कबूलियत के दर्जे तक नहीं पहुंची थी। मुझे ज़रूरी काम है ऑफिस में, मैं जा रहा हूँ, तुम डोर लॉक करके आराम कर लो, मैं शाम तक आ जाऊँगा। कुछ खाना हो तो किचन में हर चीज़ मौजूद है। उसे घर तक पहुँचाते ही शायद उसका फ़र्ज़ ख़त्म हो गया था, इंतहाई उजलत में कहते वो बहुत जल्दी में लग रहा था।
जी। उसने बदिक्कत तमाम कहा तो वो इन्हीं कदमों से वापस पलट गया और वह सोफे पर ढह सी गई। अपनी कम मायगी का एहसास बहुत शिद्दत से उस पर हमला आवर हुआ था। उस घर और उसकी हर चीज़ से उसे वहशत हो रही थी। क्या करना था ऐसी चीज़ों का जब उसका शौहर ही उसका अपना नहीं था। ज़िंदगी ने हर लिहाज से उसे धोखा ही किया था। कदम कदम पर अजियत ही मिली थी। कभी तो वो खंदा पेशानी से सह जाती और कभी बुरी तरह टूट के बिखर जाती। खटके की आवाज़ पर वो चौंक कर सीधी हुई। शायद कुछ भूल गए होंगे, इसलिए वापस आए हैं। शहज जाते हुए बाहर से डोर लॉक करके गया था, इसलिए उसने अंदर से लॉक करने की ज़रूरत महसूस नहीं की थी। वो लाउंज टाइप हॉल में ही बैठी थी जहाँ शहज उसे छोड़कर गया था। एक कतई अनजान शख्स को अंदर दाखिल होते देखकर वो बुरी तरह घबरा के खड़ी हो गई। जहाँ शहज उसे छोड़कर उसके हवास बुरी तरह मुख्तल हुए थे। लाजमन उसके पास डुप्लीकेट चाबी थी जो वो अंदर दाखिल हुआ था। आप? नवार्द भी उसे देखकर बुरी तरह चौंका था। कौन हो तुम? तनकीदी नज़रों से उसका जायज़ा लेते हुए नवार्द ने कड़े लहजे में दरियाफ्त किया था। उर्वा को तो सांस तक रुक गया। मैं उर्वा हूँ, शहज की मिसिस। बामुश्किल तुक निकल कर उसने अलग से चंद अल्फाज निकाले, वरना तो यूँ लग रहा था कि अभी पाँव उसका वज़न उठाने से इनकारी हो जाएंगे और वो धड़ाम से ज़मीन पे आएगी। शहज की मिसिस? वो एक मरतबा फिर बुरी तरह चौंका और अगले ही लम्हे वो खुद पर काबू पा चुका था। भाभी, आप कब आई? मैं अलियान हूँ, शहज का दोस्त। मेरे पास डुप्लीकेट चाबी है इसलिए आ गया। अगर इल्म होता कि आप मौजूद हैं तो कभी भी ऐसी गैर इखलाकी हरकत न करता। I am sorry, मुझे एक ज़रूरी फ़ाइल लेना इसलिए आया था। वो वाकई कोई शरीफ और सुलझा हुआ शख्स था जो ऐसे मुल्क में रहते हुए भी अखलाकी तकाज़ों से वाकिफ़ था। वो बड़े शर्मसार से लहजे में उससे मुखातिब था। जी कोई बात नहीं। उसको भी कदर इत्मीनान हुआ था। कब आई आप और बैठिए प्लीज़। उसे कहते हुए वो खुद भी उससे कदरे फासले वाले सिंगल सोफे पे बैठ गया। मैं आज ही, कदर जज्बो होकर उसने बताया। आज ही? शहज कहाँ है? डोर तो लॉक था। वो नाफहम नज़रों से उसे देखने लगा। वो ऑफिस गए हैं, कह रहे थे कुछ ज़रूरी काम है। नज़रें चुरा कर कहते हुए वो अपने नाखून देखने लगी तो आलियान को हैरत का शदीद झटका लगा। ओके ठीक है, मैं चलता हूँ और आप परेशान ना हो। मैं अपनी मिसिस को आपके पास भेजता हूँ और शहज की भी ज़रा क्लास लेता हूँ। आप खुद को तनहा मत समझिए, आलियान आपके लिए बहुत अच्छा भाई साबित होगा। वो बहुत अपनायत से कह रहा था और वह ने सर हिलाकर इस रिश्ते को कबूल किया था। आप घबराइए मत, मैं अभी नादिया को आपके पास लेकर आ रहा हूँ। वो उसे तसल्ली देकर बाहर निकल गया तो वो कुछ समझ न आने वाले अंदाज में दोबारा सोफे पे बैठ गई। नादिया क्या आई थी उनके फ्लैट में, गोया बाहर आ गई थी। उनका एक गोल मटोल सा बच्चा भी था जो पूरे फ्लैट में भागा दौड़ा फिर रहा था। नादिया खुद भी मुसलसल बोलकर फ्लैट की खामोशी को ख़त्म कर रही थी। आली ने खूब खबर ली है शहज भाई की, बस वो अभी आने वाले होंगे, लेकिन तुम्हें उनके आने से पहले कुछ तैयारी करनी चाहिए ना। चलो उठो, मुझे अपने कपड़े दिखाओ, मैं तुम्हें जल्दी से तैयार कर दूँ। उसकी बात पे उर्वा गड़बड़ा गई। लेकिन मुझे इतना बनना संवरना अच्छा नहीं लगता, उसने फजूल सी दलील पेश की। शहज के मिजाज से खूब वाकिफ़ थी, उसने तो एक निगाह गलत भी ना डालना थी, तो फिर क्या फ़ायदा ऐसे बनाव सिंगार का।
नहीं लगता तो फिर क्या हुआ? अरे आज पहला दिन है तुम्हारा, हम तो अच्छे तरीके से सेलिब्रेट करेंगे। वो कहाँ उसकी सुनने वाली थी। वैसे भी वो खासी बातूनी सी लड़की थी। और फिर खुद ही उसने उर्वा के लिए मैरून और गोल्डन नफीसी कढ़ाई वाला सूट निकाला, प्रेस किया और उर्वा के ना ना करने के बावजूद उसे अच्छा खासा तैयार कर दिया। अज़राए मुरव्वत उर्वा बेचारी कुछ कह भी ना सकी। पहचान ले शहज भाई कौन है ये? आलियान और शहज घर में दाखिल हुए तो नादिया ने बड़े सरप्राइजिंग अंदाज में उर्वा को आगे किया। शहज ने निगाहें उठाई और एक लम्हा के लिए मबहूत हो गया। वो वाकई नज़र लग जाने की हद तक हसीन लग रही थी। किसी मुगलिया दौर की शहजादी। उसकी वालहाना पुरहदत निगाहों ने उर्वा को अच्छा खासा कंफ्यूज कर डाला था। हया की अमेजिश ने उसके हुस्न को दो आतिशा कर दिया था। <clears throat> मेरा ख्याल है आली, हम चलते हैं। नादिया अपने शौहर से ज़्यादा बोल्ड थी। अभी भी शहज की आंखों के रंग बदलते देखकर उसने शरारत से कहा तो वो जैसे एकदम होश में आ गया। ऐसी बात नहीं, आप लोग बैठिए। अपनी खफत मिटाता वो आदाब मेज़बानी निभाने लगा। एक लम्हे के लिए उर्वा को देखकर उसके दिल ने जो तकाजा किया था वो उसे भी बुखला कर रख गया था। उसी लिए नज़रों को बचाना वो उन लोगों की तरफ मुतवज्जह हो गया। भाई आज के स्पेशल गेस्ट तो आप दोनों हैं, आप इधर तशरीफ़ रखिए, आज मेज़बानी का शर्फ हमें बख्शिए। नादिया ने उर्वा को सामने बिठाते हुए कहा। बिल्कुल यार, नादी ठीक कह रही है। आली ने भी उसकी तायीद की तो वो कंधे उचकाता उर्वा के बराबर आ बैठा। ओके नो प्रॉब्लम, अंधा क्या चाहे दो आंखें, करो हमारी खिदमतें। वो टांग पे टांग चढ़ाता बड़े रिलैक्स अंदाज में बोला और वह खामोशी से निगाहें झुकाए बैठी थी। भाभी आप भी तो कोई बात करें ना, आज का दिन तो बड़ा खुशगवार दिन है हमारे लिए, वरना हमें इस भागती दौड़ती ज़िंदगी में कब मौका मिलता है ऐसे वक्त गुजारने का। अली उसकी खामोशी को बहुत महसूस कर रहा था, इसलिए कहे बिना न रह सका। आप बातें करें, मुझे सुनना अच्छा लग रहा है, वो मुलायम लहजे में बोली। ज़िंदगी से भरपूर हंसता मुस्कुराता कपल उसे वाकई बहुत अच्छा लगा था। खुशकिस्मत तो हो यार, ऐसी बीवी मिली है जो बोलती कम और सुनती ज़्यादा है। एक हमारी बेगम है, सारा दिन कान खाती रहती, उसकी ज़बान तो अपनी बारात वाले दिन भी फराटे भर रही थी। आली ने कसरत भरी ठंडी आ भरी और अफसोस भरी नज़रों से अपनी ज़ौजा को देखा, गोया कह रहा हो कोई सबक तुम भी सीख लो। Don't worry शहज भाई, मैं उर्वा को भी अपने जैसा कर लूँगी। आली की बात को एक कान से सुनकर दूसरे कान से उड़ाते हुए वो बेनियाजी से बोली तो आली सर पकड़ के रह गया, जबकि शहज का बेसाख्ता कहका बुलंद हुआ था और वह भी मुस्कुराने लगी। आली खाने पीने की अशिया बाजार से ले आया था। वो दोनों मियाँ बीवी अब किचन में घुसे खटर पटर कर रहे थे। शहज बड़े रिलैक्स मूड में बैठा था, जबकि उर्वा अंदर ही अंदर अच्छा खासा घबराई हुई थी। वो उसके पहलू में बड़ा जमान था। उसके मलबूस से उठी कीमती परफ्यूम की खुशबू उर्वा को अपने हसार में ले रही थी। दफ़तन शहज ने उसकी गोद में धरे मोमी हाथ को नरमी से पकड़ा था और वह साकित रह गई। दूसरा बाजू उसके कंधे पर फैलाते हुए उसने दरमियानी फासला कम किया तो उर्वा के तो पूरे जिस्म में बरकी लहरें दौड़ने लगी। शहज की खुशबू उसके चारों ओर चकराने लगी। दिल अलग पसलियाँ तोड़कर बाहर आने को बेताब बेचैन था। उसकी इतनी कुर्बत पे उससे ठंडे पसीने आने लगे। आली जल्दी करो, ये प्लेटें डाइनिंग टेबल पे लगाओ। नादिया की तेज़ आवाज़ ने माहौल पर छाए सहर को तोड़ा था। शहज भी गोया उस सहर से निकल आया था, जबकि उर्वा का दिल अभी तक धड़ धड़ कर रहा था। बाहर हया से पलकें भी अभी तक लर्ज रही थी। खाना लग चुका था। उन सबके बेहद उन सब के बेहद इसरार पर भी उसने सिर्फ़ चंद लुकमे लेने पर इक्तफ़ा किया था। नादिया और आली ने आज के दिन को यादगार बनाया था। अब आप लोगों की दावत है हमारी तरफ़। अज़ाम उठ चुका था और उसने उठते ही काफ़ी शोर मचा दिया था, इसीलिए वो दोनों वापसी के लिए पर तोलने लगे। नादिया ने जल्दी जल्दी में भी सारा फैलावा समेट लिया था। जाते वक्त आली ने उनसे कहा था, क्यों नहीं, जब कहोगे मैं और उर्वा आन धमकेंगे। उन दोनों ने उसकी खातिर आज अपना वक्त निकाला था, आज का दिन उसके लिए वक्फ कर दिया था तो उसका भी हक बनता था कि वो भी जवाबन खुश दिली से उनसे पेश आए। उनके जाते ही फ्लैट में एक मरतबा फिर सन्नाटा बोलने लगा था। शहस अंदर दाखिल हुआ तो वो सामने बैठी उंगलियाँ चटका रही थी। वो बेइख्तियार उसकी तरफ़ बढ़ा, कंधों से पकड़कर उसे अपने मुकाबिल खड़ा किया। इंगश्त शहादत को उसकी थोड़ी के नीचे रखकर उसका चेहरा ऊपर किया। बेतहाशा पजल होती, वो निगाहें झुकाए हुए थी। तुम औरतों के अंदर कनात क्यों नहीं होती? बड़ा चुभता हुआ सवाल था। उर्वा को हैरत का झटका लगा था। बेहद हैरानी से पलकें उठा के उसने शहज को देखा, जो उसके बेहद करीब खड़ा उसे ही देख रहा था, लेकिन उसके चेहरे पर अजीब सर्द किस्म के तासुरात थे। तुमने मेरी खुशियाँ बर्बाद की हैं, अब सारी उम्र खुशी को तरसोगी। उसका सर्द बर्फीला लहजा उर्वा की रीढ़ की हड्डी तक में सुनसनाहट दौड़ा गया। वो पूरी जान से काम गई। मैंने क्या बिगाड़ा है आपका? पहली दफ़ा वो उसके सामने लब खोल पाई थी। खूब, ये भी मैं बताऊँ, इतनी भोली तो नहीं हो उर्वा बेगम। आँखें सुकेड़ कर उसे देखते हुए वो इस्तज़ाइया बोला, तुम्हारा क्या ख्याल है, अपनी अदाओं से तुम मुझे असीर कर लोगी? उस पर निगाहें गाड़ कर उसने कटीले लहजे में दरियाफ्त किया तो वो बेसाख्ता लब कुचलने लगी। आइंदा अगर इस किस्म की ओछी हरकतें करने की कोशिश की तो अंजाम बहुत बुरा होगा। मैं तुम जैसी लड़कियों से इम्प्रेस होने वाला नहीं, समझी तुम? वो घराया और वह सहम गई। लिहाजा अपनी औकात में रहा करो। धार से कहते उसने उसे झटका दिया तो वो पीछे सोफे पर आ गिरी, जबकि वो खुद दप दप करता अंदर कमरे की तरफ़ बढ़ गया और एक ज़ोरदार आवाज़ से दरवाज़ा बंद किया। वो इस शख्स से मोहब्बत करती है जिसके सीने में दिल नामी कोई चीज़ ही नहीं। वो चेहरा हाथों में छुपा कर रो पड़ी कि और वो कर भी क्या सकती थी। हकीकत जानकर ऐसी हमाकत कौन करता है? भला बेफैज़ लोगों से मोहब्बत कौन करता है? भला जिस तिजारत में खसारा ही खसारा हो, बिना सोचे खसारे की तिजारत कौन करता है? हमें ही गलत फहमी थी किसी के वास्ते, वरना ज़माने के रिदाजों से बगावत कौन करता है? खुदा ने सब्र करने की मुझे तौफीक बख्शी है, अगर जी भर के तड़पो तो शिकायत कौन करता है? किसी के दिल के ज़ख्मों पे मरहम रखना ज़रूरी है, वसी इस दौर में ये ज़हमत कौन करता है?
ज़्यादा न सही थोड़ा तो वो इस माहौल में एडजस्ट हो ही गई थी और उसने करना भी क्या था। शहर सुबह का गया, कभी शाम को तो कभी रात को लौटता। वो सारा दिन घर में बुलाई बुलाई फिरती। काम था ही कितना, उसे तो वैसे भी सारा दिन कोहलों के बैल की तरह काम करने की आदत थी। अब यहाँ तो वो एक दो घंटे में ही फारिग हो जाती। कभी कभार नादिया वगैरह आ जाते तो वो दिन खुशगवार गुजर जाता, वरना वही बोर तरीन दिन। शहज घर में होता तो भी कौन सा कोई तब्दीली आ जाती थी। तब भी वो कमरे में बंद, कभी कंप्यूटर पे बैठ जाता, कभी फाइलों में सर घुसा लेता। लेकिन फिर भी दिल को ढार्स तो रहती थी ना कि वो घर पे है। कई दफ़ा उर्वा का दिल चाहा कि वो उससे पूछे कि आप मुझसे इतने बेजार क्यों रहते हैं, लेकिन फिर भी उसका उस दिन का रवैया याद आता तो वो सहम कर रह जाती। वैसे वो दूसरों के हुक्मों के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की इतनी आदी हो चुकी थी कि उसे ये तक भूल गया था कि अपने हक में आवाज़ कैसे और क्यों कर उठाई जाती है। अपने खुदा को राजदार बनाए वो अभी भी अपनी बर्दाश्त की आखिरी हद तक खुद को आजमा लेना चाहती थी। आज शहस ऑफिस से जल्द आ गया था, लेकिन साथ में फाइलों का अनबार भी उठा लाया था। आते ही वो अपने कमरे में बंद हो गया था। उर्वा ने खाना भी उसे वहीं दिया था। वो अक्सर यूं ही करती थी, उसे खाना देकर खुद वहीं बैठ जाती। जब वो खाना खा चुकता तो फिर बर्तन उठा के ले जाती और कॉफ़ी बना लाती। शहज के कमरे से मुत्तसिल एक छोटा सा स्टडी रूम टाइप कमरा था। उसने वहीं अपना बिस्तर लगा लिया था। अक्सर और कमरे अगरचे और भी कमरे थे और शहज ने उससे कहा भी था कि वो किसी और कमरे में सो जाया करे, लेकिन उसने बड़े झिझकते हुए वजह बयान की थी। मुझे दूसरे कमरे में डर लगता है, मैं यहीं ठीक हूँ। वो उसकी बात पर खामोश होकर रह गया। एक तरफ लैपटॉप और दूसरी तरफ फाइलें फैलाए काम में मसरूफ़ वो सो साथ साथ खाना भी खा रहा था। उर्वा सामने सोफे पे बैठी, दोनों हाथ थोड़ी के नीचे रखे एक टिक उसे देखे जा रही थी। दफ़तन शहज ने निगाह उठाई और उसे यूं ज्ञानो ध्यान से अपनी जानिब देखता पाकर ठटका था। उर्वा ने हड़बड़ा कर निगाहें नीचे की, जाओ आराम करो, तुम्हें नींद आ रही है। उसे कहकर वो दोबारा काम में मगन हो गया, जबकि वो सुनी अनसुनी करती वहीं बैठी रही। क्या करती वो, सारा दिन अकेली रह रह के किसी से बात करने को तरस जाती थी। वो कठोर इतना भी था तो वो आता भी था तो उसके लिए उसके पास कोई टाइम नहीं होता था। उर्वा अगरचे उसे मुखातिब करने की हिम्मत खुद में नहीं पाती थी, लेकिन यूं सामने बैठकर वो अक्सर उसे देखती रहती कि चलो कुछ तशनगी तो कम होती थी। ऑफिस में काम का लोड बहुत ज़्यादा था, उसके लिए आगे तरक्की का चांसेस थे, लिहाजा वो अपनी कारकर्दगी को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश कर रहा था। अपने चक्करों में उसने रात दिन एक किया हुआ था। लैपटॉप ऑफ करके उसने साइड पे रखा तो अचानक उसकी नज़र सामने उठी। उर्वा सामने सोफे पे बैठे बैठे सो गई थी। गर्दन एक तरफ को ढलक गई थी। आज गालबन वो नहाई थी जब भी बाल बिखरे हुए थे। उसने स्याह रंग का सूट ज़ेबतन कर रखा था जिसमें से उसकी दमकती रंगत लश्कारे मार रही थी। दुपट्टा सिरक सिरक के सोफे पे आ रहा था जिससे उसका दिलकश सरापा नुमाया हो रहा था। शहज पहली दफ़ा उसको यूं बेतरतीब हुलिये में देख रहा था, वरना वो घर में भी अमूमन दुपट्टा अच्छे तरीके से ओढ़े रखती, यूं जैसे वो उसका नामहरम हो।
उर्वा, उसने धीरे से पुकारा, मगर लगता था वो गहरी नींद में चली गई थी। उर्वा, उसने उसका गाल थपथपाया तो वो ज़रा सा कसमसाई। शहज के लिए अपनी निगाह बचाना मुश्किल हो रहा था। उठो, चलो अपने कमरे में चलकर लेटो। अब की दफ़ा उसने बाजू से पकड़कर उसे हल्का सा झंझोड़ा। हम्म उसने कसमसा कर आंखें खोलने की कोशिश की, लेकिन दिमाग अभी तक नींद से बेदार नहीं हुआ था। खुमार आलूद, सोती जागती नीमा आंखों से उसने शहज को देखने की कोशिश की। क्या मुसीबत है, अपने कमरे में जाओ। खुद पर कंट्रोल करता मुश, कंट्रोल करना मुश्किल हुआ तो वो झुंझलाहट में उसे ही झंझोड़ गया। हाँ वह किस याद बेदार हुई तो वो एकदम हड़बड़ा कर सीधी हुई। मैं यहाँ अपने हुलिये पे नादिम होती वो फ़ौरन खड़ी हो गई। फ़िक्र ना करो, महफूज हो। मैं अयाज की तरह नफ्स का गुलाम नहीं। वो जहर खंद हुआ। अल्फाज थे कि सुनसनाते हुए तीर जो सीधे उसके दिल में पेवस्त हुए थे, वो बुत की मानिंद साकित हो गई। जाओ, सो जाओ जाकर। तहक्कुम अमेज़ लहजे में बोलता वो बेड की तरफ बढ़ गया, जबकि वो अभी तक साकित हो जामद अपनी जगह सुन सी खड़ी थी। जाओ, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। उसे अपनी जगह मुंजमद देखकर वो धाड़ा तो वो भागती हुई अपने कमरे में बंद हो गई। अपने बिस्तर पर गिर के वो फूट फूट के रोई थी। रोते रोते माजी की भूल भुलैयों में गुम न जाने किस लम्हे नींद की वादी में उतर गई थी। कहा था ना, मुझसे शादी कर लो। वो एक दफ़ा फिर वहीं आ गई थी जहाँ से चली थी। कुछ भी नहीं बदला था, सब कुछ वैसा ही था जहाँ वो छोड़ कर गई थी। अपने स्टोर नुमा कमरे में वो अपने बसीदा और खस्ता हाल से बेड पर बैठी थी जब अयाज अंदर दाखिल हुआ। उसके रोने की शिद्दत में मज़ीद इजाफा हो गया। चेहरा हाथों में छुपा के वो फूट फूट के रो पड़ी। क्यों रोती हो? मैं हूं ना। उसे खुद से बेनियाज देखकर अयाज मौका गनीमत जानकर उसके करीब होकर बैठ गया। वो खुद हाल से बेहाल हो रही थी, अयाज की तरफ तवज्जो ही नहीं कर सकी। चलो अच्छा हुआ, उस कमीने शख्स से जान छूट गई। देख लो, मैं अभी तक तुम्हारे इंतज़ार में बैठा तुम्हें पाने को तरस रहा हूँ। बस अब हर दुनिया ख़त्म करो। उसकी कमर के गिर्द बाजू हमाल करके उसने उसे साथ लगा लिया और वह एकदम ही जैसे होश में आई। करंट खाकर उसने उससे दूर होना चाहा, लेकिन उसका हल्का मजबूत था, वो कोशिश के बावजूद खुद को छुड़ा नहीं पाई। उसके मजबूत हसार में कसमसा के रह गई। छोड़िए मुझे अयाज भाई। उसे परे धकेलते वो हलक के बल पूरी कुव्वत से चिल्लाई। शिद्दत गिरिया और गम गुस्से के बायस उसकी आवाज़ फट सी गई थी। रस्सी जल गई मगर बल नहीं गया। वो भी शराफत का चोला उतार तंजिया लहजे में गोया हुआ। अब तुम्हारे पास मेरे अलावा कोई दूसरी ऑप्शन भी नहीं है माई स्वीट हार्ट। वैसे भी अभी मुझे अपने ठुकराए जाने का बदला भी तो लेना है तुमसे। मेरे अंदर जो आग तुमने लगाई है उसे तुम ही बुझाओगी, और अब मैं मज़ीद खुद पर कंट्रोल भी नहीं कर सकता। मेरी नरमी ने ही तुम्हें यहाँ तक पहुँचाया है। उसकी आवाज़ सरगोशी में ढल गई और वाकई जिस्म में तो गोया किसी ने जान ही निकाल दी थी। वो फटी फटी निगाहों से उसे देख रही थी जो शैतानियत पर उतर आया था। अपने मकरूह इरादों समेत वो उस पर हावी हो रहा था। इससे पहले कि वो अपने शैतानी अज़म को पूरा करता, धार से दरवाज़ा खुला था और किसी ने अयाज की पीठ में पूरी कुव्वत से खंजर घोंपा था। खून का एक फुवारा सा उबल पड़ा। आह! वो ज़ोरदार चीख मारकर उठ बैठी। पूरा जिस्म पसीने में शराबूर हो रहा था। लंबे लंबे सांस लेती वो कतई अपने हवास में नहीं थी। क्या हुआ? उसकी चीख सुनकर शहस हड़बड़ाकर दरमियानी दरवाज़ा खोल के अंदर दाखिल हुआ। लाइट ऑन करके वो उसकी बेड की सिमत बढ़ा, जो बदहवासी के आलम में सहमी हुई बेड पर बैठी थी। Are you okay? उसने बेड पर उसके पास बैठते हुए दरियाफ्त किया, लेकिन अगले ही लम्हे बौखला गया, क्योंकि वो सीधी उसके सीने से आ लगी थी। उसका तेज़ तेज़ चलता तनफ़ुस बता रहा था कि वो शदीद घबराहट के आलम में मुब्तला है। मुझे मुझे उससे बचाइए। अल्फाज टूट टूट कर उसके मुँह से अदा हुए। शायद कोई बुरा ख्वाब देख लिया है, शायद ने खुद से क्यास लगाया। टेक it easy, कुछ नहीं होगा, मैं इधर ही हूँ, तुम्हारे पास कोई नहीं आएगा, सो जाओ आराम से। उसने आहिस्तगी से उसे थपथपाते हुए तसल्ली दी। आप आप जाएंगे तो नहीं? उसने अलग होकर उससे डरते डरते पूछा। आंखों में बेयकीनी सी बेयकीनी थी। नहीं, मैं इधर ही हूँ, तुम सो जाओ। नरमी और आहिस्तगी से कहकर उसे बेड पर लिटाते हुए वो उस वक्त कहीं से भी बेरहम और ज़ालिम शौहर नहीं लग रहा था। वो उसका हाथ पकड़े पकड़े दोबारा सो गई थी। शहस ने बेसाख्ता लंबी सांस खींची। पता नहीं ये आजमाइश कब तक है, उसकी लंबी पलकों को देखते हुए उसने सोचा था। उर्वा, मामा का फ़ोन है, तुम्हें बुला रही हैं। वो कपड़े प्रेस कर रही थी जब बेडरूम से शहस ने पुकारा। वो प्लग ऑफ करती अंदर की तरफ बढ़ गई। जी मामा कैसी हैं आप? वो बड़े खुशगवार लहजे में बोली। मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? उनके लहजे में महसूस की जाने वाली ममता थी। आपकी दुआएं मामा। रहमा कैसी है? एक मामा ही तो थी जिनके रवैये में कहीं खोट नहीं थी। वो उनसे बात करने के बाद हमेशा ही खुद को फ्रेश महसूस करती थी। रहमा भी ठीक है, तुम लोगों को बहुत याद करती है। कब आ रहे हो तुम लोग? वो जब भी फ़ोन करती थी ये बात पूछना ना भूलती थी। जल्द आएंगे मामा इंशाअल्लाह। उसने हमेशा की तरह उन्हें बहलाया कि इस सवाल का जवाब तो वो खुद नहीं जानती थी। रहमा का बड़ी अच्छी जगह से प्रपोज़ल आया। उसके चाचू ने खूब छानबीन करके हाँ कह दी है। मैं शायद से कह रही थी कि अब तुम भी यहाँ से वाइंड अप करो और वापस आ जाओ। रहमा के बाद तो मैं बिल्कुल अकेली हो जाऊंगी। ज़िंदगी पता नहीं कब तक है। अब मैं तुम दोनों के साथ ही रहना चाहती हूँ। अपने घर में बस करो बेटा, आ जाओ अब। उनके लहजे में महसूस की जाने वाली थकन थी। उर्वा ने खुद को पाताल की अथाह गहराइयों में गिरता महसूस किया, क्योंकि सिर्फ उसकी वजह से अब तक उनका बेटा उनसे दूर था। पहले जब एक दफ़ा उसने शहर से वापसी के हवाले से बात की थी तो उसने बड़ी बेदर्दी से कहा था, जब तक तुम हो मैं वापस नहीं जा सकता, सबके सामने मुझसे फजूल की एक्टिंग नहीं होती। और वो गोया अपनी जगह पे गड़ सी गई थी। इसके बाद कभी उसकी हिम्मत नहीं हुई इस टॉपिक पर बात करने की। जी मामा, मैं शहद से बात करती हूँ, आप परेशान मत हो। बमुश्किल खुद को कंपोज करती वो कह पाई थी। मैंने पिछली दफ़ा भी तुमसे कहा था कि किसी अच्छे से गायनोकोलॉजिस्ट से अपना चेकअप करवाओ। साल होने को आया है तुम्हारी शादी को, शहज को कहो तो वो भी टाल जाता है। आजकल के लड़कों को कहाँ इतनी परवाह होती है। लेकिन बेटा बच्चों से ही औरत की कदर बढ़ती है, तुम खुद तवज्जो दो। वो हर बार की तरह उसे समझाना नहीं भूली थी और वह शहज की मौजूदगी में गड़बड़ा गई। शहज को फ़ोन दो ज़रा, मैं उससे पूछती हूँ। उन्होंने खुद ही उसकी मुश्किल हल कर दी तो उसने जान बची तो सौ लाखों पाए के मुसादिक फ़ौरन रिसीवर शहज की तरफ बढ़ा दिया। मुझे क्या पता हो ऐसी बातों का, अपनी बहू से पूछिए। उनकी किसी बात पर वो झुंझला के बोला था। जी अच्छा ठीक है। उनकी तवील डांट सुनने के बाद उसने अपनी बेजारियत को छुपाते हुए बामुश्किल कहा था और नहायत ऑफ मूड के साथ रिसीवर क्रैडल पर पटका था।
तुम मेरे सर पे क्यों खड़ी हो? पहले अजाब क्या कम है जो तुम हर रोज़ मेरे लिए नए से नया मसला क्रिएट करती रहती हो? वो पहले ही तपा बैठा था, गुस्से में उसी पे उल्ट पड़ा। वो जो कुछ कहने के लिए लब खोलने वाली थी, उसके गुस्से के पेश नज़र होंठ काटती फ़ौरन बाहर निकल गई। वो खुद तो तैश में बगैर नाश्ता किए तन फन करता हुआ यूं ही ऑफिस चला गया था, जबकि वो सारा दिन बोझल दिल लिए अफसुर्दा सी बैठी रही। वो खुद को सबका मुजरिम तसव्वुर कर रही थी। क्या है मेरी ज़िंदगी का मकसद? सिर्फ दूसरों के लिए आजमाइश और अजियत का सबब बनना। खाली खाली नज़रों से दीवारों को देखते हुए वो यूं ही सारा दिन उल्टी सीधी सोचों में घिरी रही। आज शहज की वापसी कदरे लेट हुई थी। वो सारा दिन परेशान होती रहती, क्योंकि सुबह भी वो बगैर नाश्ते के निकल गया था। गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया तो वो बेसाख्ता शुक्र का कलमा पढ़ती बाहर निकली। शुक्र है आप आ गए, मुझे बहुत परेशानी हो रही थी। उसे देखकर वो कहे बिना न रह सकी। जवाबन वो कुछ भी कहे बगैर एक तनतनाती निगाह उस पर डालकर आगे बढ़ गया। वो अंदर ही अंदर खाइफ होती किचन में आ गई। उसके फ्रेश होने का इंतज़ार किया, फिर खाना ट्रे में निकाल कर बेडरूम की तरफ बढ़ गई। वो हस्बे तवक्को एक तरफ फाइलें बिखेरे और दूसरी तरफ लैपटॉप खोले मशगूल था। ये खाना ले ले। उर्वा ने दरमियान में जगह बनाकर ट्रे रखी और ख़ुद वापस खामोशी से अपनी जगह पर आकर बैठ गई। उसने शायद वाकई सुबह से कुछ नहीं खाया था, क्योंकि आज उसका ध्यान खाने की तरफ ज़्यादा और काम की तरफ कम था। उर्वा इधर आओ। ट्रे एक साइड पे खिसकाते हुए उसने उसे पुकारा तो वो चौंक गई, क्योंकि आज पहली दफ़ा उसने उसे यूं पुकारा था। उर्वा को उसके चेहरे के तासुरात भी अजीबो गरीब से लगे थे। वो झिझकती हुई उसके करीब आ गई। बैठो, वो तहक्कुम आमेज़ लहजे में बोला तो वो उसे कदर फासले रखते हुए बैठ गई। दिल अलबत्ता किसी अनहोनी के पेश नज़र तेज़ तेज़ धड़क रहा था। वो कुछ देर जांचती नज़रों से उसे देखता रहा, फिर बड़े ठहरे हुए लहजे में गोया हुआ, मुझसे क्या चाहती हो तुम? उसके अजीबो गरीब सवाल पे उसने समझ में न आने वाली हैरान नज़रों से उसकी जानिब देखा था। तुम्हारा क्या ख्याल है, तुम इस तरह तन्हाई में मेरे साथ वक्त गुजार के मुझे कमज़ोर कर दोगी और मैं किसी कमज़ोर लम्हे की गिरफ्त में आकर हमेशा के लिए तुम्हारा ग़ुलाम बन जाऊंगा। तुम्हारी नज़र में हर मर्द अयाज और हर लड़की उर्वा की तरह है। उसकी ज़बान अल्फाज नहीं अंगारे बरसा रही थी और उर्वा को यूं लगा था जैसे किसी ने उसे आसमान से ज़मीन पर ला पटका था। This is too much, enough is enough. अपने हवास को बामुश्किल काबू करती वो खड़ी हो गई। इतना बड़ा इल्ज़ाम उसके सर रखा गया था। शहज की बातों ने तो उसे खुद से नज़रें मिलाने के काबिल भी नहीं छोड़ा था। आज उसकी बर्दाश्त की हदें ख़त्म हो गई थी। अपनी ज़ात के गरूर के अलावा उसके पास और था ही क्या, और आज वो भी उससे छिन गया था। शहज की सोच इस हद तक पस्त हो सकती है, उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। आज उर्वा हार गई शहज उस्मान, खुद से, ज़िंदगी से, किस्मत से तुमने उसकी नस्वानियत के परखशे उड़ा दिए, उसकी ज़ात का मान और गरूर छीन लिया। बहुत बुरा किया तुमने, बहुत बुरा। मेरे दामन सिवाय इसके और था ही क्या जो तुमने ये भी छीन लिया। आज वो बुरी तरह टूट के बिखरी थी। आज उसने अपनी शिकस्त तस्लीम कर ली थी।
वो घर में दाखिल हुआ तो सारा घर भाएँ भाएँ कर रहा था। खामोशी तो अगरचे पहले भी होती थी, मगर आज जो पुरहोल सन्नाटा पूरे घर में गूंज रहा था, उसने शहज को अजीब वहम में मुब्तला कर दिया था। अंदर दाखिल होकर उसने किचन में झांका। उसकी तवक्को के मुताबिक उर्वा को यही होना चाहिए था, मगर खाली किचन उसका मुँह चिढ़ा रहा था। फिर उसने पूरा घर छान मारा, लेकिन उसे कहीं भी उर्वा तो क्या, उसका नामो निशान तक नज़र नहीं आया। उर्वा, उर्वा! बेहद घबराहट के आलम में उसने उसे कहीं आवाज़ें दे डाली, लेकिन वो कहीं भी नहीं थी जो किसी कोने से निकलकर बरामद हो जाती। कहाँ चली गई? वो परेशानी से बुड़बुड़ाता अपने कमरे में दाखिल हुआ तो सामने राइटिंग टेबल्स पे उसे एक कागज़ पड़ा दिखाई दिया, जो इस तरीके से रखा गया था कि कमरे में दाखिल होते ही उस पर नज़र पड़ जाए। पहली दफ़ा तो उसने कोई गौर नहीं किया था, अब की दफ़ा उसने देखा तो तीर की मानी लपक कर उसे उठाया। वो उर्वा की तरफ से लिखी गई तहरीर थी। माजरत चाहती हूँ कि आपको डिस्टर्ब किया, मगर ये आखिरी तकलीफ़ है जो आपको दे रही हूँ। इसके बाद आपको मुझसे कोई शिकायत ना होगी। मैं यहाँ से जा रही हूँ। कहाँ ये मैं खुद नहीं जानती। जहाँ किस्मत ले जाएगी चल पड़ूंगी। मैं जानती हूँ कि सिर्फ मेरी वजह से आप अपनी फैमिली से दूर हैं और आपके अपने आप की शक्ल देखने को तरस रहे हैं। मेरी ज़िंदगी तो है ही कठिनाइयों से लबरेज़, किसी को अपने साथ क्यों घसीटूँ? मैंने जितना अरसा आपके साथ गुजारा, इसमें मुझसे जो गलतियाँ हुई उनके लिए आपसे माजरत ख्वाह और माफ़ी की तलबगार हूँ। सही बात तो यह है कि मुझे रिश्तों को बरतना नहीं आता। पंद्रह साल की थी जब वालिदैन की वफ़ात हो गई। बस पंद्रह साल के बाद उर्वा ने कभी किसी खुशी का मुँह नहीं देखा। पता नहीं इसमें रब की मसलिहत है। ताई के घर रही तो उनके लिए अजाब बनी रही, आपके घर आई तो आपके लिए अजाब बन गई। हर रिश्ते ने मुझे अपने तौर पर परखा, समझा और बरता, लेकिन मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं। ये सब मेरे नसीब में दर्ज था तो मुझे मिल के ही रहना था, इसमें किसी से क्या शिकवा। बुलबुल को बागा बागबां से न सयाद से गिला, किस्मत में कैद लिखी थी फसले बहार में। मैंने अपने रब से अपने लिए हमेशा असमत और इफ़्फ़त मांगी है। पता नहीं आपको मेरे बारे में कौन सी गलत फहमी है जो दूर ना हो सकी। बहरहाल मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि मेरी वजह से आपकी ज़िंदगी के कीमती दिन ज़ाया हुए। आप दोबारा से अपनी ज़िंदगी शुरू कीजिए, हमारा क्या है, यूं ही सिसकते बिलखते गुजर ही जाएगी। अब तो लफ्ज़ खुशी बहुत पराया और अजनबी लगता है। आपका बहुत वक्त ले लिया। आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश करनी थी कि जब आप पाकिस्तान जाएंगे तो मामा मेरे बारे में पूछेंगी तो आप उनको सच ना बताइएगा। आप उनसे कहिएगा कि उर्वा मर गई है, कोई बहाना घर दीजिएगा। बाकी मेरे घर जो मर्ज़ी इतला पहुँचे मुझे परवाह नहीं। मामा बहुत अच्छी औरत है, ये वाहिद रिश्ता था जो मुझे अपना लगता था। मैं अपने हवाले से उन्हें दुख नहीं देना चाहती। इसके बस मैं आपसे वादा करती हूँ कि कभी पाकिस्तान नहीं जाऊँगी जो उनके इल्म में ये बात आ सके। इस इल्तिजा को मरने वाले की आखिरी ख्वाहिश समझकर पूरा कर दीजिएगा। ताउम्र आपकी एहसानमंद रहूँगी। उर्वा शहाब। जाते समय वो उससे अपना रिश्ता भी तोड़ गई थी, कागजी ही सही, मगर उसका नाम भी उसे ही दे गई थी।
शहज़ की आंखों में ज़मीन आसमान घूम गए। वो बुज़दिल सी लड़की इतना बड़ा फ़ैसला कैसे कर सकती? बेयकीनी सी बेयकीनी थी। उसने कई बार ख़त को पढ़ा और हर दफ़ा वो नदामत की दलदल में घुसता चला गया। एक शराब के पीछे भागते हुए नाम नहाद अना की खातिर उसने एक ज़िंदा जावेद लड़की को दरगोर कर दिया। उसकी आंखों के सामने बार बार यही अल्फाज नाच रहे थे। आप उनसे कहिएगा उर्वा मर गई है। हाँ, उर्वा वाकई मर गई थी। उसने उसे मार ही तो दिया था। लफ्ज़ों की मार मार के उसे छलनी कर दिया था। अब वह ज़माने की गर्दिशों में पता नहीं कहाँ गुम थी। शहज़ ने की रिंग उठाई और उसकी तलाश में निकल पड़ा। अगरचे वो इतनी जल्दी शादी के हक में ना था और ना ही वो ज़हनी तौर पर उसके लिए तैयार था, मगर मामा सारा वाले वाक़ये के बाद इस कदर टची हो रही थी कि वो जल्द से जल्द शहज़ की रवानगी से कबल उसकी शादी कर देना चाहती थी। अगर सारा वाला वाक़या पेश ना आता तो शायद वो किसी न किसी तरह मामा को कायल कर लेता। उर्वा को राहत ने मिसिज़ शहराज़ी के स्कूल में देखा था। वो किसी काम से गई थी और पहली ही नज़र में उसे पसंद कर लिया। फिर आगे का मामला तो चट मंगनी पट ब्याह वाला था। वो अगरचे अंदर से काफ़ी झुंझलाया हुआ था, लेकिन मामा के सामने उसका इजहार नहीं कर पाया था। उसकी सारी बेजारियत और झुंझलाहट उस वक्त उड़नचू हुई जब उसने पहली नज़र उर्वा को देखा। वो पहली नज़र में ही मबहूत हो गया था और पहली नज़र के तीर का शिकार हो गया। आज उसे मालूम हो रहा था कि इंसान पहली नज़र में ही मोहब्बत का शिकार किस तरह होता है। ठहरिए, मैं आपसे उर्वा की मुलाकात का इंतज़ाम करती हूँ। उर्वा को जब उठा के अंदर ले गए तो उसकी कज़न निदा ने मुस्कुराते हुए शहज़ से कहा था और वो तो झूम झूम गया जबकि निदा अंदर की तरफ बढ़ गई। काफ़ी देर बाद उसकी वापसी हुई तो उसका मुंह लटका हुआ। सॉरी, वो मिलने के लिए तैयार नहीं है। मैंने उसे बहुत कहा मगर वो एग्री नहीं हुई। I am really sorry. वो सर झुकाए शर्मिंदा शर्मिंदा सी बोली तो शहज़ के अंदर छन से कुछ टूटा था, ताहम उसने फ़ौरन खुद पे काबू पाया। It's okay, मैंने माइंड नहीं किया, नरमी से उसे कहते हुए वो साले की तरफ बढ़ गया। शर्मा रही होगी यार, तूने नोट नहीं किया, भाभी वैसे भी बहुत शर्मीली है, फ़ी ज़माना ऐसी बाहया लड़की तो जल चलती ही नहीं। तो वाकई लकी है यार, शहज़ ने साला को बताया तो वो अपना ख्याल ज़ाहिर करने लगा और इस बात को उसने भी महसूस किया था, लिहाजा फ़ौरन इस बात में सर हिला दिया। वो सारी रात उसकी उर्वा के तसव्वुर के हमराह गुजरी थी। घर में शादी की तैयारियां पूरे ज़ोर शोर से हो रही थी। वो खुद बढ़ चढ़ कर हर चीज़ में हिस्सा ले रहा था। अभी वो रहमा और मामा को मिसिस शराजी की तरफ छोड़ कर आया था जब मुलाजमा ने उसे आकर इतला दी, आपसे कोई साहब मिलने आए हैं। वो दिल में हैरान होता ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ तो वह वहाँ कतई एक अजनबी शख्स को बैठा देखकर ठटका। मैं अयाज़ अकराम हूँ, उर्वा का कज़न। नवार्द ने खुद ही उसकी उलझन हल कर दी। कैसे हैं आप? वो उसका ससुराली रिश्तेदार था, लिहाजा अच्छे तरीके से मिलना उसका फ़र्ज़ था। फ़ाइन, उसने मुख्तसर सा जवाब दिया। मैं आपसे एक ज़रूरी बात करने आया हूँ। वो सर्द और खामोश निगाहों से शहज़ को देख रहा था। शहज़ को उलझन तो हुई, ताहम वो छुपा गया। जी कहिए, अंदरूनी तासुरात को छुपाते हुए वो खुशदिली से बोला।
मैं ज़्यादा लंबी चौड़ी तमहीद का कायल नहीं। मुख्तसरन बात यह है कि मैं किसी ज़रूरी काम से शहर से बाहर था। मेरी गैर मौजूदगी में आपका निकाह उर्वा से हो गया, जबकि हम दोनों बचपन से एक दूसरे को पसंद करते हैं। मम्मी के आगे उर्वा कुछ बोल नहीं पाई और सब कुछ इतनी इमरजेंसी में हुआ कि वो मुझसे राब्ता भी नहीं कर पाई। वो आपके साथ किसी कीमत पे भी रहना नहीं चाहती। उससे पहले के बात बड़ों तक पहुँचे, हमें इस मामले को खुद ही निपटा लेना चाहिए। जो कुछ वो कह रहा था वो शहज के लिए किसी धमाके से कम नहीं था। ये सब कुछ तो आपको, आपकी फैमिली को पहले सोचना चाहिए था। वो तलखी से गोया हुआ, दिल में कहीं बहुत शिद्दत से दर्द उठा था, लहजे में खुद ब खुद ही तलखी घुल गई थी। मैंने कहा ना, ये सब कुछ इमरजेंसी में हुआ कि हम दोनों संभल ही नहीं पाए। हमें अक्लमंदी से काम लेना चाहिए और तीन ज़िंदगियों को बर्बाद नहीं करना चाहिए। उस पर निगाह जमाए उसके तासुरात नोट करता वो बहुत ठहर ठहर कर बोल रहा था। I am sorry mister Ayaz. उसकी बात दरमियान में रह गई। अयाज का सेल गुनगुना उठा। हेलो, हाँ हाँ मैं इधर ही हूँ। Don't worry मेरी जान, मेरे होते हुए तुम क्यों परेशान होती है क्या? अच्छा ये लो, कर लो बात। उर्वा है, तुमसे बात करना चाहती है। अयाज ने सेल उसकी तरफ बढ़ाया। वो लब, वो जो लब भिंचे उसे सुन रहा था, ना चाहते हुए भी सेल उसके हाथ से पकड़ लिया। हेलो, दिल में उठते जवार भाटे को दबाते हुए वो बामुश्किल लहजा नॉर्मल रख पाया। मैं उर्वा बात कर रही हूँ, मैं आपसे बहुत माजरत ख्वाह हूँ। ये सब कुछ जल्दबाजी का नतीजा, हकीकत तो ये कि मैं आपके साथ नहीं रह सकती। मैं अपना सब कुछ अयाज को सौंप चुकी हूँ, आपके लिए मेरे पास कुछ भी नहीं है जो मैं आपको दे सकूँ। ये शादी कभी कामयाब नहीं हो सकती क्योंकि मैं खुद को सिर्फ अयाज की अमानत समझती हूँ। उसके लिए कोई और मुझे देखे भी, मैं ये भी गवारा नहीं कर सकती। सो आप प्लीज़ इस कागज़ी रिश्ते को ख़त्म कर दे क्योंकि शट अप। वो उसकी बात काट कर घर आया। उर्वा की बातों ने उसे बारूद पे बिठा दिया था। उसकी मनकोहा होकर वो किसी गैर के लिए इतने नाजेबा कलमात इस्तेमाल कर रही थी। गुस्से और तैश के मारे उसके अंदर भट्टी देखने लगी। एक झटके से उसने सेल अयाज की तरफ उछाला। अब ऐसा होना नामुमकिन है। वो तो जलते तवे पे बैठा था, जिद में आ गया। बात आराम से मान लो तो फ़ायदे में रहोगे मिस्टर शहज। उसके लहजे के हटीलेपन को महसूस करते हुए अयाज ने एक दफ़ा फिर उसे नरमी से समझाना चाहा। ये मेरा आखिरी फ़ैसला है, अब तुम यहाँ से जा सकते हो। उसके लहजे में भांबड़ जल रहे थे। ओके, फिर नताइज के ज़िम्मेदार तुम खुद हो गए। वो उसे धमकी देता वहाँ से रुखसत हो गया। खिलाफ तवक्को रुखसती तक खामोशी छाई रही थी। अयाज उसे रुखसती के वक्त और उसके बाद भी कहीं नज़र नहीं आया। उर्वा का रुखसत होकर आते ही बुरा हाल हो गया था। शहज ने उसे अपने ही मायने पहनाए थे। अगर वो खुद उसकी तरफ नहीं बढ़ा था तो उर्वा का गुरेज भी उसे साफ पता चल रहा था। शहज की किसी ज़्यादती किसी बात के बारे में उसने कभी लब नहीं खोले थे। जब तक तो वो पाकिस्तान में था तब तक तो फिर भी ठीक रहा, लेकिन अमेरिका आते ही शहज ने उससे सख्त बेगानगी और लातलकी इख्तियार कर ली थी। और सच तो ये था कि अब वो खुद अंदर से कमज़ोर पड़ने लगा था। उर्वा का वजूद किसी मकनातीस की मानिंद उसे अपनी तरफ खींचता था। दिल के बढ़ते हुए तकाज़ों से वो घब, ज़्यादा घबराता तो उसी पे उल्ट पड़ता कि शायद कभी तो वो अपने गुज़श्ता रवैये के बारे में कुछ कहे, लेकिन वो उसे अयाज के ताने देने लगता। उर्वा की फ़ोन पर की गई बातें याद आती तो उसका खून नए सिरे से उबलने लगता। हर रोज़ रात को वो उसका ज़ब्त आजमाने चली आती थी, बज़ाहिर वो काम में मशगूल होता था, लेकिन ध्यान उसी की की जानिब होता था और जिस रात वो उसी के कमरे में सो गई थी, उसका शिद्दत से दिल चाहता कि वो उसे यहीं रोक ले, लेकिन दरमियान फिर अयाज़ और उसकी अना खड़े हो गए और एक दिन तो वो बलाखिर फट ही पड़ा। वो चाहता था कि अगर ये सच है तो उर्वा उसकी तायीद करे और अगर झूठ है तो तरदीद और उसकी खामोशी को वो खुद ब खुद तायीद के मायने पहना लेता था। अपने अंदर पकता लावा उस पर अंडेल कर वो खुद बेनियाज हो गया था, लेकिन वापसी पर वो उसे कहीं भी नहीं मिली थी। आज तीसरा दिन था उर्वा को लापता हुए। तीन दिन से वो हर चीज़ का होश भुलाए बैठा था। उसकी असल मोहब्बत तो अब उस पर खुली थी। उसके बगैर तो वो कुछ भी नहीं था। अपनी नाम निहाद अना को लेकर वो ज़िंदगी के कीमती दिन गवा आया था और जब उसे अपनी गलती का इदराक हुआ था तो वो कहीं भी नहीं थी। कौन सी जगह ऐसी थी जहाँ उसने उसे नहीं ढूंढा। हर रोज़ मैं ईमेल भी चेक करता था कि शायद वो किसी तरीके से राब्ता करे। आज भी मेल चेक कर रहा था जब निदा की मेल उर्वा के नाम देखकर ठटक गया। उर्वा, मेरे पास वो ज़बान नहीं है कि जिससे तुम जैसी पाकीज़ा हस्ती को पुकारा जाए। तुम्हारे जाने के बाद हमें इल्म हुआ कि तुम हमारे लिए क्या थी। तुम तो वो खुशबख्त सितारा थी कि जो हमारे घर से निकला तो स्याह बख्ती ने हमारा रास्ता देख लिया। हमने जो कुछ तुम्हारे साथ किया वो अगरचे काबिल माफ़ी नहीं, फिर भी अगर हो सके तो हमें माफ़ कर देना। मैंने और अयाज़ ने मिलकर शहज़ को तुम्हारे ख़िलाफ़ बहुत भड़काया था और खुदा का इंसाफ देखो कि उसी दिन अयाज़ को पुलिस ले गई। वो गलत कार्रवाइयों में मुलव्विस था। बस फिर तो बदनामी ने हमारा घर देख लिया। हम बर्बाद हो गए। हमने तुम्हारा हक छीना, हम लुकमे लुकमे को तरस गए। तुम जितनी अच्छी और हमदर्द हो, मुझे पूरी उम्मीद है कि तुम हमें माफ़ कर दोगी। शायद इसी तरह अल्लाह भी हमें माफ़ कर दे। अगरचे हमारी सज़ाएँ बहुत ज़्यादा हैं। हमने तो तुम्हारी शादी भी किसी नेक नियति से नहीं की, लेकिन अल्लाह को शायद तुम्हारी खुशियाँ मंजूर थी। अगर हो सके तो हम सबको माफ़ कर देना। तुम्हारी ख़ताकार बहन निदा इकराम। मेल पढ़ के वो मज़ीद नदामत से दो चार हो गया था। रहमा अक्सर उर्वा से इंटरनेट पर चैटिंग करती रह, रहती थी। यकीनन उसी ने निदा को ईमेल एड्रेस दिया था। अगरचे अब उसे उर्वा की ज़ात के हवाले से किसी किस्म की सफ़ाई की ज़रूरत नहीं थी, ताहम फिर भी कुदरत ने उसकी गवाही पेश कर दी थी। वो सर दोनों हाथों में गिराकर ज़ब्त खोने लगा था। हवा थमी थी ज़रूर, लेकिन वो शाम जैसे सिसक रही थी कि जर्द पत्तों को आंधियों ने अजीब किस्सा सुना दिया था कि जिसको सुनकर तमाम पत्ते सिसक रहे थे, बिलक रहे थे। जाने किस सानिहे के गम में शजर जड़ों से उखड़ रहे थे। बहुत तलाशा था हमने तुमको, हर एक वादी, हर एक रास्ता, हर एक पर्वत, कहीं से तेरी खबर ना आई। तो ये कहकर हमने दिल को टाला, हवा थमेगी तो देख लेंगे, हम उस रस के रास्ते को ढूंढ लेंगे, मगर हमारी ये खुश ख्याली जो हमको बर्बाद कर गई थी। हवा थमी थी ज़रूर, लेकिन बड़ी ही मुद्दत गुजर चुकी थी। क्या बात है यार, घर खुला पड़ा है, किधर हो तुम? आली दूर ही से बोलता चला आ रहा था। शहज वो बेडरूम में दाखिल हुआ तो शहज को इंतहाई शिकस्ता हाल देखकर लपक कर उसकी तरफ बढ़ा। क्या हुआ यार, तुम ठीक हो? सिलवट ज़दा कपड़े, बढ़ी हुई शेव, उलझा बिखरा हुलिया, सुर्ख आंखें, उसकी हालत देखकर आली अच्छा खासा घबरा गया था।
आली, एक हमदर्द पाते ही वो उसके कंधे से लगकर सिसक उठा। वो कहाँ है आली? उसे कहो कि लौट आए। बहुत सज़ा हो गई, अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होता, उसे बुलाओ ना आली। आलियान का दिल उसकी हालत पे कट के रह गया। किसकी बात कर रहे हो शहज? उर्वा, पता नहीं कहाँ चली गई है मुझे छोड़कर। मैंने उसे कितना पुकारा, वो जो मेरी एक पुकार पर दौड़ी चली आती थी, अब सुनती ही नहीं। उसे कहो ऐसा ना करे, मेरे साथ अब लौट आए। वो ऊँचा पूरा जवान मर्द यूँ बिलक रहा था कि आली के लिए उसे संभालना मुश्किल हो गया। ये लो पानी पियो, सब ठीक हो जाएगा, मैं आ गया हूँ ना। आलिया ने उसे तसल्ली देते हुए पानी का गिलास थमाया, जिसे वो एक ही सांस में फटाफट चढ़ा गया था। कुछ देर बाद उसका सांस बहाल हुआ तो आलियान बोला, अब मुझे बताओ क्या हुआ था, भाभी क्यों गई है? शहज ने सर झुकाकर उसका सवाल सुना था और फिर वो उसे सारी बात बताता चला गया। उसकी रुदात सुन के अगरचे आली उसको सरजिश करने का इरादा रखता था, लेकिन उसकी मुतवक्का हालत के पेश नज़र खामोश रह गया। उस वक्त उसे मोरल सपोर्ट की ज़रूरत थी और एक अच्छा दोस्त ही होता है जो मौका महल के मुताबिक अपने दोस्त को समझने की कोशिश करे। कहीं नहीं गई होंगी, वो मिल जाएँगी इंशाल्लाह। मेरे कुछ कॉन्टैक्ट्स हैं, मैं पता करवाता हूँ, don't worry. वो वक्ती तौर पर नाराज़ होंगी, मान जाएँगी। मैं उनकी आंखों में तुम्हारे लिए बहुत मोहब्बत देखी है, तुम खुद को संभालो, बी रिलैक्स। उसका शाना थपथपाते हुए वो उसे उस फेज से बाहर निकालने की कोशिश कर रहा था। फिर आली और शहज ने मिलकर उसे कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। हॉस्टल्स तक उन्होंने खंगाल डाले, लेकिन उर्वा को ना मिलना था ना वो मिली। शहज की हालत रोज़ बरोज़ बिगड़ती जा रही थी। घर, ऑफिस, वो सब कुछ, हत्ता कि अपना आप भी भुलाए बैठा था, लेकिन लगता था वो वाकई उससे रूठ कर बहुत दूर जा चुकी थी। उस सोफ़े को वो रोज़ाना हसरत और याद से देख देखा करता, जिस पे बैठ के वो कभी वो उसे देखा करती थी। कितना कठोर हो गया था वो, अपने चमन को उसने अपने हाथ से आग लगाई थी। उर्वा को गए महीना होने को आया था। अब तो शहज की उम्मीदें ख़त्म होती जा रही थी। उसे हर वक्त अजीब व गरीब किस्म के ख़यालात और वसवसे सताते रहते। टेंशन की वजह से उसे सख्त बुखार ने आन घेरा था। आली बेचारा हर जगह उसके साथ ख्वार हुआ था। अब उसकी तीमारदारी भी वहीं कर रहा था। ये अज़म तो इंतहाई नहायत शरारती बच्चा है, सारा दिन नचा के रखा रख रख देता है। वो अभी भी अज़म के पीछे भागकर हलकान होते हुए एक जगह बैठी थी, जब वो दोबारा आकर उसे तंग करने लगा। इक्कीसवीं सदी का मॉडल है ना, तरारी तो खुद ब खुद ही आएगी। नादिया ने निहाल होती नज़रों से बेटे को देखा, जो उर्वा के साथ बहुत मानूस हो गया था और ख़ुद उर्वा भी उसे बहुत प्यार करती थी। सारा दिन उसके नाज नखरे उठाती ना थकती थी। शहज के रवैये से उस दिन वो इतनी दिल बर्दाश्त हुई थी कि वो इंतहाई कदम उठाने का सोच लिया, जिसकी सारी ज़िंदगी वो तसव्वुर करती आई थी। वैसे भी उसके साथ रहकर वो न जाने कितने लोगों के लिए दिल आज़ारी का सबब बन रही थी। शहज के तेवरों से लग रहा था कि वो अपनी आखिरी हद से गुजर रहा है। कब वो उसे खुद अलग कर दे, इससे पहले वो खुद ही फैसला कर ले, क्योंकि अब वो वापस उस घर में लौट कर नहीं जाना चाहती थी जहाँ उसके वजूद को माल गनीमत की तरह इस्तेमाल किया जाए। घर से निकल कर वो न जाने किन रास्तों पर <clears throat> कितनी देर चलती रही, उसे कुछ खबर न थी।
जब अचानक आलियान उससे टकराया था और उसे यूँ अकेला देखकर ठठक गया। उर्वा ने चाहा कि कनी कतरा के निकल जाए या कम अज़ कम उसे टाल दे, लेकिन आलियान उसके हुलिये से बिल्कुल मुतमईन नहीं था। वो और कुछ शहज़ के रवैये से उसे थोड़ा बहुत शक भी था। अब वो जो उर्वा को यूँ बेयारो मददगार मुँह छुपाए किसी नामालूम मंजिल की तरफ रवां देखा तो उसे अपना शक यकीन में बदलता महसूस हुआ। फिर उर्वा के ना ना करने के बावजूद वो उसे घर ले आया था और उर्वा से सारी बात उगलवा के ही दम लिया था। आप यहाँ से कहीं नहीं जाएंगी क्योंकि ये आपके भाई का घर है और एक भाई की गैरत कतई ये गवारा नहीं करती कि उसकी बहन बेमोल होती फिरे। आलियान ने उसके सर पे हाथ रखते हुए कतई दो टोक लहजे में कहा था और नादिया ने भी उसकी भरपूर तायीद की थी। आलियान शहज से बराबर मिलता रहा। सारी सूरत उसके सामने आ गई थी। शहज उर्वा को खोकर नादिम था, लेकिन आलियान चाहता था कि शहज को एक दफ़ा अच्छी तरह नसीहत मिल जाए ताकि वो आइंदा मोहतात रहे। जो कुछ उसने शहज के लिए वो उसकी मोहब्बत में दोस्त बनकर किया और जो कुछ उसने उर्वा के लिए किया वो एक भाई की हैसियत से किया। कहते हैं कि दुआ कभी रद्द नहीं होती। ये उर्वा की दुआओं का ही असर था जो आलियान की सूरत में ज़ाहिर हुआ था, जो अल्लाह पाक ने उसकी असमत को महफूज कर लिया था और उसके लिए निगरान मुकर्रर कर दिया था। एज़म के बच्चे, एज़म ने उसके बालों में से कैचर उतार दिया था जिसकी वजह से उसके सारे बाल बिखर गए थे। उसने मुसनही गुस्से से उसे आंखें निकाली जबकि वो कल कल करता अब छोटा सा कुशन उतार के उसके सर पे रख रहा था। उर्वा ने हंसते हुए उसे पीछे से खींचकर अपने आगे किया था। उर्वा, एज़म के कपड़े तो चेंज कर दो, क्या हशर किया हुआ उसने, आली आने वाला होगा, मैं ज़रा किचन को देख लूँ। नादिया उसे हदायत देती उठकर किचन की तरफ बढ़ गई। अब आप इधर बैठो, मैं आपके कपड़े लेकर आती हूँ। उसे कुशन पर बिठाते हुए उर्वा ने उसकी नन्ही सी नाक दबाई तो वो बसूड़ने लगा। वो वार्डरोब से एज़म के लिए शर्ट्स निकाल रही थी जब दरवाज़ा आहिस्तगी से खुला। उर्वा ने फ़ौरन दुपट्टा अच्छी तरह लपेटा जो एज़म से खेलने के बायस कंधे पे झूल रहा था। वो यही समझी थी कि आलियान होगा। उसकी चूँकि उस तरफ पुश्त थी लिहाजा देख नहीं सकी। आने वाला जब काफ़ी देर तक अंदर नहीं आया तो वो उलझ सी गई। आली भाई आप यूँ क्यों? वो कहते हुए मुड़ी, लेकिन उसकी बात दरमियान में ही रह गई। बाकी के अल्फाज उसके मुंह में रह गए। वो हैरान और शशदर सी अपने सामने खड़े शहज को देख रही थी जो बिना पलके झपकाए उसे देख रहा था। उर्वा ने चाहा कि उसे नज़रअंदाज करके वहाँ से निकल जाए, लेकिन उसके कदम तो गोया ज़मीन ने जकड़ रखे थे। सर झुकाए होंठ काटती वो अपनी नशिस्त भी ना तब्दील कर पाई। वो छोटे छोटे कदम उठाता उसकी तरफ बढ़ रहा था। उर्वा का सांस रुकने लगा। उसका शिद्दत से जी चाहा कि ज़मीन फटे और वो उसमें समा जाए। वो ताउम्र इस शख्स का सामना नहीं करना चाहती थी। उर्वा, उसने धीमे लहजे में उसे पुकारा था। लहजे में इतनी शिद्दत, इतनी चाहतें थी कि उर्वा को अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ था और अगले ही लम्हे शहज ने उसे कंधे से पकड़कर खींचते हुए खुद से लगा लिया था। उर्वा तो जहाँ की तहाँ रह गई। वो जो तंज़ो तशनी और पत्थर बरसने की मुंतज़िर थी उस नई अफ्ताद पर घबरा गई। कहाँ चली गई थी तुम? हाँ तुम्हें नहीं पता तुम्हारा शहज तुम्हारे बगैर कितना अधूरा, कितना नामुकम्मल, कितना खाली हो गया था। तुम तो मेरे वजूद का हिस्सा थी, फिर तुम मेरे साथ ऐसा क्यों किया? उसे सीने से लगाए वो बहुत शिकस्ता लहजे में बोल रहा था। उर्वा को हैरत का शदीद झटका लगा था। शहज और ऐसी बातें, एक तो वो उसकी इतनी कुर्बत पे बहुत बुखलाई हुई थी। ज़बान साथ देने से इनकारी हो रही थी। दूसरा उसके हसार में इतनी दीवानी, इतनी दीवानगी, इतनी शिद्दत के उर्वा को लग रहा था कि किसी भी लम्हे उसकी सांसें उसका साथ छोड़ जाएंगी। तुम मेरे लिए क्या हो, ये तो मुझे तब पता चला जब तुम मुझे अधूरा कर आई, तब मैंने महसूस किया। मैं तो तुम बिन बिल्कुल अधूरा हूँ, मेरी तकमील तो तुमसे है। उसने अपने लब उर्वा के बालों पर रखे तो वो तड़प के रह गई। छोड़िए मुझे। उसने एक झटके से खुद को उससे अलहदा किया था। शहज़ का आसार उसे किसी बर्की भट्टी की मानिंद महसूस हो रहा था जिसमें वह सर से पाँव तक झुलस गई थी। अगरचे वो खुद को उससे छुड़वा कर दूर हो चुकी थी, फिर भी उसे अपना आप अंगारे की तरह दहकता महसूस हो रहा था। मत भूलिए कि मैं वही उर्वा हूँ जिसे कदम कदम पे आपने धुतकारा और तजलील किया। मैं अब भी वही उर्वा हूँ, उर्वा शहाब। आपकी कुछ नहीं लगती। जाइए जाइए यहाँ से। मैं किसी को किसी की नहीं जान किसी को नहीं जानती, मुझे किसी से कोई सरोकार नहीं। वो ज़यानी अंदाज में चिल्लाई। वो भी इंसान थी, कहाँ तक बर्दाश्त करती। आज उसका ज़ब्त पारा पारा हो गया था। वो जो अपनी तरफ से इस टॉपिक को क्लोज़ कर चुकी थी, अब इस बाब को दोबारा खुलते देखकर अपना ज़ब्त गंवा चुकी थी। मुझे अपनी गलती का इदराक है उर्वा, मैं इसके लिए शर्मसार हूँ, मैं तुम्हारा गुनाहगार हूँ। तुम जो सज़ा मेरे लिए तजवीज़ करो मुझे मंजूर है, मगर खुदा के लिए यूँ खुद को अजियत ना दो। उसे उससे ऐसे ही रद्द अमल की तवक्को थी और वो खुद भी यही चाहता था कि वो घुट घुट के जित जीना ख़त्म करे, एक दफ़ा खुल के दिल की भड़ास निकाल ले ताकि इतने सालों से जो लावा उसके अंदर पक रहा है वो बह निकले। और उर्वा भी हाथों में उर्वा भी हाथों में छुपा कर सिसक उठी। ओके रिलैक्स, मैं चला जाता हूँ, लेकिन तुम पहले मेरी बात सुन लो। बहुत सारी बातें ऐसी हैं जिनकी हकीकत तुम पर आशिकार नहीं हुई। तुम जब पस मंज़र से आगाह होगी तो यकीनन अपनी सोच में तब्दीली पाओगी। शहज़ ने उसके करीब बैठते हुए नरमी से उसके आंसुओं को अपने पूरों में चुना तो वो ठिठक कर उसे देखने लगी। शहज़ ने उसके हाथों को अपनी गिरफ्त में लिया और फिर वो उस पर खुलता चला गया। अपनी मोहब्बत, बेबसी, गुरेज, गैरत, उसने कुछ भी पोशीदा न रखा था और वह शशदर से उसे सुन रही थी। कैसा गेम खेला था उसके खिलाफ। वो सारी ज़िंदगी इस जुर्म की सज़ा काटती आई थी जो कभी उसे सरजद ही नहीं हुआ था। लेकिन मैं किसी को भी माफ़ नहीं करूँगा। सारा को तो ऐसा मज़ा चखाऊंगा कि उसकी आइंदा सात नस्लें भी पनाह मांगेंगी। उसके लहजे में शरारों की सी लपक थी। उर्वा ने हौल कर उसे देखा। जब खुद आपके अंदर किसी को माफ़ करने का हौसला और ज़र्फ़ नहीं तो फिर इसकी तवक्को आप दूसरों से क्यों कर रख सकते हैं? उर्वा ने चुभते हुए लहजे में उससे कहा था। अच्छा, अगर मैं सारा को माफ़ कर दूँ तो क्या तुम मुझे माफ़ कर दोगी? वो एकदम ही बड़े जोश से उसका हाथ दबाकर पूछने लगा तो वह एकदम होश में आई। उसकी बातों के दौरान वो कतई फरामोश कर चुकी थी कि उसके हाथ अभी तक शहज़ की गिरफ्त में थे। मुझे नहीं पता, सारा मेरी मामी नहीं लगती। ये आपका मसला है, जो भी चाहें करें, और मेरे हाथ छोड़िए। वो जो जुज़ के कहती अपने हाथ छुड़वाने की कोशिश कर रही थी, बल आखिर नाकाम होकर आखिर में बोल ही उठी, तुम भी तो मेरा मसला हो, मेरी ज़िंदगी। शहज़ ने एक झटका ही दिया था।
वो जो अपने ही ध्यान में थी, उस हमले के लिए तैयार नहीं थी, सीधी उसके ऊपर आ रही थी। शर्म नहीं आती आपको? वो उसके तंग होते घेरे से घबरा कर बोली तो शहज का बेसाख्ता कहकहा आज़ाद हुआ था। उसके जुमले से वो खासा महफूज हुआ था। तुमसे भला क्यों शर्म आएगी, बेवकूफ़ लड़की वैसे भी अभी तक तो मैंने ऐसा कुछ नहीं किया कि तुम मुझे इस लक़ब से नवाजो। वो बड़े भोलपन से गोया हुआ तो उर्वा जल के रह गई। तुमने मुझे माफ़ तो कर दिया ना उर्वा, बल्कि मिसेस उर्वा शहस। उसने खुद पर मसनूई संजीदगी तारी करते हुए उसके चेहरे को देखा। आज पहली दफ़ा वो हक रखने के बावजूद वो उसे यूं इतने करीब से देख रहा था, इसीलिए आज जज्बे और निगाहें बेलगाम हो रही थी। अच्छा तरीका है माफ़ी मांगने का, उर्वा भुना के रह गई। माफ़ तो वो उसे तभी कर चुकी थी जब घर से कदम बाहर निकाला था कि उसने शहस उस्मान से बेहद हिसाब मोहब्बत की थी। ये उसकी मोहब्बत की इंतहा ही थी कि वो उसे कोई दुख नहीं पहुंचाना चाहती थी, इसीलिए तो अपने दुख उठाकर अलग हो गई थी। यार एक दफ़ा बोल दो ना, क्योंकि मेरा खुद पर कंट्रोल ख़त्म हो रहा है। उसके लहजे के खुमार और आंखों की तपिश ने उर्वा को बेतहाशा सुर कर डाला था। छोड़िए मुझे, उसने कमज़ोर सा एहतजाज करना चाहा। चलो छुड़वा सकती हो तो छुड़वा लो। उसके लहजे के चेहरे के बदलते रंगों से मसरूर होते हुए उसने गोया चैलेंज किया था। उर्वा ने पूरी कुव्वत इस्तेमाल करते हुए उसके हसार को तोड़ना चाहा था, लेकिन उसके फौलादी बाजुओं में सिर्फ कसमसा कर रह गई। अब तो तुम्हारे रास्ते मुझ तक ही आते हैं उर्वा शहस, किस किस रास्ते से फ़रार हासिल करोगी? शहस ने उस पर झुकते हुए अपना हक इस्तेमाल किया तो उर्वा की पेशानी पे गोया अंगारा दहक गया था। क्या करते हैं आप, ये किसी का बेडरूम है? उर्वा ने बेहद बौखलाकर उसको मज़ीद पेशकदमी से रोकना चाहा। हाँ हाँ अच्छा, तो क्या ख्याल है अपने बेडरूम में चलें? शोखी से उसे देखते हुए उसने एक आंख दबाकर पूछा तो वो पूरी पसीने में नहा गई। सही कहता है सालक, मैं वाकई बहुत लकी हूँ कि मुझे तुम जैसी बीवी मिली। वो उसकी झूठ छोटी सी नाक दबाते हुए बोला तो उर्वा सर झुकाकर हौले से मुस्कुरा दी। शहज की गहरी ब्राउन आंखों में आज जो नए और अनोखे रंग उससे नज़र आ रहे थे, उसका सामना करना उसके लिए कोई आसान ना था। वो तो एक सेकंड भी उन जज्बे लौटाती निगाहों में झांक ना पाई थी। आज उसने जान लिया था सब्र और दुआ कभी रायगा नहीं जाते, कभी ना कभी उनका असर ज़रूर ज़ाहिर होता जाता है। जैसे आज उसकी रियाज़त का समर उसे शहस उस्मान की सूरत में मिल गया था। अब उसे मज़ीद किसी की तलब नहीं थी। उसने बेसाख्ता अपने परवरदिगार का शुक्रिया अदा किया और बेहद शांत होकर शहस को देखने लगी, जो अब आलियान और नादिया से इजाज़त ले रहा था। क्या बात है, बड़ा प्यार आ रहा है। शहस ने उसकी महवियत महसूस करते हुए छेड़ा तो वो झीम के रह गई। घर की तरफ जाते हुए उन दोनों के दिल बहुत ही मसरूर थे। तो ये था खूबसूरत सा नावल। ये दूसरा नावल है जो मुझे बहुत पसंद आया। यार आजकल अच्छे नावल मैं पढ़ रही हूँ, है ना? मतलब पहले भी अच्छे पढ़ती हूँ, लेकिन कुछ कुछ किसी किसी कहानी, मतलब कोई कोई बहुत बोरियत वाली कहानी होती है, आप बोर हो जाते हो। मैं भी पढ़ते हुए बोर हो जाती हूँ, लेकिन ये अब आज के दिन मैंने काफ़ी रिकॉर्डिंग कर ली इसी वजह से कि नावल अच्छे थे तो मुझे पढ़ने में मज़ा आ रहा था। मैं इंजॉय कर रही थी। बेसिकली होता तो ये ना कि आप नावल को इंजॉय करो, आपको अच्छा लगे और आपको फ़ील ना हो कि आप नावल पढ़ रहे हो। तो मेरे साथ भी ऐसा ही हो रहा है। तो यकीनन आप लोग भी ऐसे ही सुन रहे होंगे। तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आप लोग कैसा फ़ील कर रहे हैं। तो फिर मिलते हैं किसी और अच्छे से नावल के साथ। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।